कर दीजिए ताकि सारे लोग जो है वो हमारे साथ चैनल पे आ सकें और सब लोग हमारे साथ जुड़ सकें। दोस्तों सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि हमारा टेलीग्राम चैनल आप लोगों के सामने है, तो इस टेलीग्राम चैनल को आप प्लीज़ फॉलो सभी लोग ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और बाकी लोगों के साथ भी इसको शेयर कीजिएगा। अगर आपने किया हुआ है बहुत अच्छी बात है, तो अगर फॉलो नहीं किया हुआ है तो आप इसके साथ जुड़ जाइएगा दोस्तों। T dot M E slash Sumit Rathi official, ये हमारा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल रहने वाला है। दोस्तों एक अच्छी खबर मैं आपको बता दूं, न्यू ईयर के ऊपर वैसे मैंने टेलीग्राम चैनल पे शेयर किया था आप लोगों के साथ में, बट फिर भी अगर नहीं पता है तो मैं बता देता हूं। आप लोगों के लिए एक एक्सक्लूसिव सेल हम लेके आए थे न्यू ईयर के ऊपर दोस्तों, जिसमें वन ईयर का Membership का प्राइस हमने ट्वेंटी परसेंट रिड्यूस करके दिया है सारे के ऊपर, ठीक है। जब हम Membership की बात करते हैं तो इसमें सारे कोर्सेज इंक्लूडेड होते हैं, अनलिमिटेड वॉच और रिकॉर्डिंग अवेलेबल होती है, अनलिमिटेड टाइम आप देख सकते हो। अगर आप मान लो लाइव नहीं देख पाते हो तो रिकॉर्डिंग आपके पास रहेगी, पर्सनल मेंटरशिप रहती है, इसमें आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराई जाती है, प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू गाइडेंस, ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो आपको मिलती हैं कहाँ पर दोस्तों, वो आपको सब का सब मिलता है इस पर्टिकुलर Membership में। वन ईयर, टू ईयर और थ्री ईयर की Membership आपके सामने है दोस्तों, और सभी पे अभी मिल रहा है दोस्तों आपको ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट, लेकिन ये ऑफर लिमिटेड टाइम का है दोस्तों। नंबर नीचे दिया गया है double eight double zero double eight double eight double zero eight zero five six zero three, इस पर कॉल कीजिएगा और जल्द से जल्द अपनी सीट जो है यहाँ पे बुक कर लीजिएगा, ठीक है। ज्योग्राफी ऑप्शनल जो मेरे पुराने स्टूडेंट्स थे, जो पहले मेरे पास पढ़ते थे अनअकैडमी में, बट किसी भी वजह से मेरे साथ ज्योग्राफी ऑप्शनल नहीं पढ़ पाए थे, उनके लिए मैं बता देता हूं दोस्तों, स्पेशल उनके लिए अप टू सेवेंटी परसेंट ऑफ आपको ज्योग्राफी ऑप्शनल में मिल रहा है, ठीक है। जो प्राइस था तीस हज़ार रुपये ऑप्शनल का, वो सिर्फ और सिर्फ आपको कितने में मिल रहा है दोस्तों, टेन थाउजेंड के अंदर मिल रहा है। टेन थाउजेंड के अंदर में आप पूरा ज्योग्राफी ऑप्शनल जो है वो मेरे साथ आप पढ़ सकते हैं। बट अगेन दोस्तों, this is also a limited time offer, so देर मत कीजिएगा दोस्तों, जिसको भी करना है ज्वाइन यार आप लोग कर सकते हैं। नंबर जो है वो आपकी स्क्रीन पे नीचे भी चल रहा है, जाके आप वेबसाइट पे भी आपको लॉगिन कर लेना है। आज पहली बात हम जो करने वाले हैं वो हम बात करने वाले हैं कि इंडिया जो है प्लान कर रहा है कि 50 सैटेलाइट लॉन्च की जाए इस नए साल के उपलक्ष्य पे। अभी एक कॉन्फ्रेंस के अंदर में बताया गया कि भारत 25 सैटेलाइट लॉन्च करने वाला है दोस्तों, ये इसरो के चीफ ने कहा है। ये जो 25 सैटेलाइट हम लॉन्च कर देंगे ना दोस्तों, इसके बाद आप यकीन मानिएगा भारत की मिलिट्री कैपेबिलिटी बहुत बढ़ जाएगी। ये 50 की 50 सैटेलाइट जो है दोस्तों, ये लॉन्च करने के बाद भारत दुनिया के अंदर में चौथा बड़ा देश बन जाएगा जिसके पास इतनी सारी मिलिट्री सैटेलाइट्स हैं। मिलिट्री सैटेलाइट्स का मतलब क्या होता है दोस्तों, ऐसी सैटेलाइट जिनका इस्तेमाल हम मिलिट्री पर्पस के लिए करते हैं, जिनका इस्तेमाल सिविल पर्पस के लिए नहीं होता। अब मिलिट्री पर्पस में चाहे वो कम्युनिकेशन हो, चाहे वो कोई भी कुछ भी हो सकता है, ठीक है, तो उनके लिए हम ये मिसाइल लॉन्च कर रहे हैं। तो ये भारत के लिए एक बहुत बड़ी और ऐतिहासिक बात है। भारत प्लान कर रहा है कि हम 50 इंटेलिजेंस गैदरिंग सैटेलाइट जो है अगले पांच साल के अंदर में लॉन्च करेंगे, यानी नेक्स्ट फाइव ईयर के अंदर में हम 50 इंटेलिजेंस गैदरिंग सैटेलाइट लॉन्च करेंगे। दोस्तों जिस प्रकार का अभी वर्तमान में जो जो कंडीशंस हैं आप लोग जानते हो, तो ये बड़ा ज़रूरी हो गया। इंटेलिजेंस गैदरिंग जो है ना बहुत ज़रूरी हो गई है। इन सैटेलाइट्स के बाद में भारत के बॉर्डर और भी ज़्यादा सेफ और सिक्योर हो जाएंगे। सरहद जो है हमारी, उसके ऊपर अगर किसी भी प्रकार का ट्रूप मूवमेंट होता है तो हम वो ट्रैक कर पाएंगे, वो हमें पता चल जाएगा और समय पे हम एक्शन ले पाएंगे। ठीक है, अगले पाँच साल में सबसे ज़्यादा आज के टाइम पे ये इंटेलिजेंस और मिलिट्री सैटेलाइट जो है वो यूएस के पास है। यूएस के बाद में दूसरे नंबर पर चाइना और तीसरे नंबर पर रशिया आता है। चौथे नंबर पर जब हम ये लॉन्च कर देंगे तो हम आ जाएंगे। वर्तमान में भारत जो है इन मिलिट्री सैटेलाइट की संख्या में हम सातवें स्थान के ऊपर में आते हैं। ये सारी सैटेलाइट जो है दोस्तों ध्यान रखिएगा इंटेलिजेंस गैदरिंग सैटेलाइट है दोस्तों। ये क्या है दोस्तों? इंटेलिजेंस गैदरिंग सैटेलाइट है। ये सैटेलाइट डिजाइन हो चुकी है, कॉन्फ़िगर हो चुकी है और अगले पांच साल के अंदर में हम इनको लॉन्च करने वाले हैं। प्यारे बच्चों, GS paper तीन, achievements of Indians in science and technology, Indianisation of technology, awareness in the field of the space. या सबसे असली बात क्या है दोस्तों, ना केवल हम इस न्यूज को कवर करने वाले हैं, मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कि कितने ऑर्बिट्स के अंदर में हम सैटेलाइट लॉन्च करते हैं, प्लस सैटेलाइट्स के फायदे क्या-क्या होते हैं। डिटेल में इस टॉपिक के ऊपर हम डिस्कशन करने वाले हैं दोस्तों। तो अभी एक टेक फेस्ट का एनुअल साइंस और टेक्नोलॉजी का इवेंट ऑर्गेनाइज किया जा रहा था, इसके अंदर ये अनाउंस हुआ है कि हम अगले पचास, अगले पांच साल के अंदर में पचास सैटेलाइट लॉन्च करने वाले हैं दोस्तों। ठीक है, समझ में आ रही बात? ये जो सारी सैटेलाइट हम लॉन्च करेंगे ना दोस्तों, ये सारी की सारी कैसी होंगी? मिलिट्री सैटेलाइट होंगी। और इनका इस्तेमाल हम किस लिए करेंगे दोस्तों? इन जिसका उपयोग सेना की गतिविधियों का पता लगाने के लिए हमारी बॉर्डर के ऊपर में इनको हम इस प्रकार से पोजीशन करेंगे कि अगर मान लो किसी भी हमारे पड़ोसी या होस्टाइल कंट्री का ट्रूप मूवमेंट होता है तो अपने को पता चल जाएगा। ठीक है, पर्पस क्या है दोस्तों, मैंने बताया 50 सैटेलाइट नेक्स्ट पांच साल में। सारी की सारी सैटेलाइट जो है दोस्तों वो जियो इंटेलिजेंस गैदरिंग सैटेलाइट होंगे। इन सारी सैटेलाइट से हम खुफिया जानकारियां जुटाएंगे दोस्तों, इनका इस्तेमाल हम करेंगे इंटेलिजेंस गैदरिंग के अंदर में। इनके इसमें हम क्या करेंगे, डिफरेंट लेयर ऑफ सैटेलाइट हम यहां पे बनाने वाले हैं। It will include the creation of a layer of satellite in different orbits. हम अलग अलग ऑर्बिट्स के अंदर में डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स हम इसमें बनाने वाले हैं दोस्तों। With the capacity to track the movement of the troops and image thousands of kilometers in the area. In satellites के बाद आप क्या कर पाओगे दोस्तों? इन सैटेलाइट्स के बाद में हम बहुत दूर बैठे रिमोटली हमारी बॉर्डर के ऊपर किसी भी प्रकार का अगर मूवमेंट होता है तो उस मूवमेंट को हम ट्रैक कर पाएंगे। इसलिए इन सैटेलाइट्स को हम बोल रहे हैं जियो इंटेलिजेंस गैदरिंग सैटेलाइट। एक बड़ी बात है दोस्तों आप अपने आप में। For releasing India's aspiration to become a strong nation. अब ये क्यों है दोस्तों? भारत आज एक विश्व गुरु कह लो या भारत एक सुपर पावर बनने की दिशा में आगे चल रहा है। और जब भारत सुपर पावर बनने की बात करता है, जब हम विश्व गुरु बनने की बात करते हैं, तो हमें हर फील्ड के अंदर में आगे रहना जरूरी है। आज इंडिया जो है वो एस्पायर कर रहा है to become a strong nation.
और अगर हमें स्ट्रांग नेशन बनना है तो वर्तमान में जो हमारा सैटेलाइट का फ्लीट है वो कम से कम यार दोस्तों बढ़ना चाहिए, ठीक है। आज हमारे पास जो सैटेलाइट है, अगर हम कहते हैं कि हाँ भाई हम एक स्ट्रांग नेशन बनना चाहते हैं, तो आगे आने वाले समय में यार हमें इस सैटेलाइट बेस का दस गुना करना पड़ेगा, दस गुना ज़्यादा सैटेलाइट हमें लॉन्च करनी पड़ेगी और उसी दिशा के अंदर में भारत बढ़ रहा है दोस्तों। सर मिलिट्री सैटेलाइट क्या होती है, क्या होता है एक सैन्य उपग्रह? सैटेलाइट बेसिकली अगर हम बात करें तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट आईटी कंपोनेंट्स होते हैं, इन इनको हम इंस्टॉल करके अलग अलग ऑर्बिट्स के अंदर में प्लेस करते हैं। इन सैटेलाइट के डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस होते हैं। कुछ सैटेलाइट होती हैं जो ऊपर से धरती पे नज़र रखती हैं, कुछ सैटेलाइट ऐसी होती हैं जो कम्युनिकेशन में हेल्प करती हैं। अब ये वाली जो सैटेलाइट है इनको हम स्पेसिफिकली मिलिट्री और डिफेंस फोर्स के लिए बना रहे हैं दोस्तों। अलग अलग मिलिट्री ऑप्शन, चाहे ऑपरेशन, चाहे वो सर्वेलेंस हो, चाहे वो इंटेलिजेंस गैदरिंग हो, चाहे वो आपका सर्वेलेंस के अलावा इंटेलिजेंस गैदरिंग के अलावा कम्युनिकेशन हो, ठीक है, सेफ जो हमारी सेना है उसके लिए सेफ कम्युनिकेशन। अब सेना थोड़ी ना व्हाट्सएप पे बात करेगी यार, है ना, पता चला व्हाट्सएप चाहे लीक हो रहा है, व्हाट्सएप हैक हो रहा है, है ना, तो हमारे देश की महत्वपूर्ण चीज़ें कहीं और चली जाएंगी, है ना। अगर हमें जासूसी करनी है या किसी और भी स्ट्रैटेजिक पर्पस के लिए, तो हमें इन कामों के लिए एक अलग से सैटेलाइट की आवश्यकता होती है। इन्हीं सैटेलाइट्स को मिलिट्री सैटेलाइट्स कहते हैं दोस्तों। वर्तमान में भारत के पास अगर हम बात करें दोस्तों तो कितनी सैटेलाइट है, तो दुनिया में दो सौ उनतालीस सैटेलाइट के साथ में अमेरिका नंबर वन पे बना हुआ है, चाइना दूसरे नंबर पर एक सौ चालीस सैटेलाइट के साथ, रशिया के पास अभी फिलहाल में एक सौ पांच मिलिट्री सैटेलाइट्स है, है ना। भारत की अभी सातवीं स्थिति है दोस्तों, India is on the seventh position, है ना। लेकिन हम ये कर लेते हैं, मान लो पचास सैटेलाइट हम लॉन्च कर देंगे तो हम चौथे नंबर पे आ जाएंगे। इसके अलावा कुछ और भी देश है जिनके पास अभी सैटेलाइट बहुत बढ़ ज़्यादा है, जैसे फ्रांस हो गया, इटली हो गया, इसराइल हो गया, बट ये देश अभी छोटे हैं, ठीक है, ये देश उतने बड़े नहीं हैं इनके आकार के हिसाब से कि वो इतनी ज़्यादा सैटेलाइट लॉन्च कर देंगे। तो माना ऐसा जा रहा है कि जब भारत लॉन्च कर देगा उस टाइम तक कोई और देश लॉन्च करेगा नहीं, और उस समय जब भारत ये पचास सैटेलाइट लॉन्च कर देगा इंटेलिजेंस गैदरिंग की, तो भारत चौथे नंबर पे आएगा, फोर्थ प्लेस जो है वो इंडिया अचीव कर लेगा। अब हम बात करते हैं दोस्तों सैटेलाइट की पोजीशन। देखो यार, ये सैटेलाइट जो है इसरो के चीफ ने कहा है, इसरो ने कहा है कि भैया हम इनको डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग लेयर्स के अंदर में हम इन सैटेलाइट्स को डालेंगे। उन्होंने एक तरीका ढूंढ लिया कि कैसे हम अलग अलग लेयर्स के अंदर में सैटेलाइट ग्रुप ऑफ सैटेलाइट्स को लॉन्च करने वाले हैं। ये सैटेलाइट दोस्तों आपको जियो से लेकर लियो ऑर्बिट के बीच में रखी जाएंगी। जियो मतलब होता है जियो स्टेशनरी इक्वेटोरियल ऑर्बिट, ये ठीक इक्वेटर के ऊपर होता है दोस्तों, लगभग लगभग पृथ्वी से छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पे होता है। लियो का मतलब होता है लो अर्थ ऑर्बिट, ये पृथ्वी से ज्यादा ऊंचाई पे नहीं होता, बहुत कम ऊंचाई पे होता है, ठीक है। तो इस के अंदर में अलग अलग लेयर पे ये सारी सैटेलाइट जो है वो स्थापित की जाएगी। It is also very low earth orbit where our country needs a very critical assessment of some situations. साथ ही साथ में इन सैटेलाइट्स में से कुछ सैटेलाइट हम वेरी लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर में भी रखने वाले हैं।
अब हम बात करते हैं सर कितने टाइप की ऑर्बिट्स होते हैं हमारे पास। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि लगातार हम ऐसा सुनते रहते हैं, अलग अलग एग्जाम में पूछ लिया जाता है, चाहे वो एनडीए हो, चाहे वो सीडीएस हो, चाहे State PCS हो, कहीं पर भी ये चीज़ें पूछ ली जाती है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ हमारे पास there are several types of the orbit in the space. कई प्रकार के स्पेस जो है, ऑर्बिट जो है वो हमारे पास स्पेस में होते हैं, जिसमें पहला आता है जिसको हम बोलते हैं लो अर्थ ऑर्बिट। ये सबसे क्लोजेस्ट होता है, सतह के सबसे निकटतम होता है, है ना। इसको हम अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट के लिए इस्तेमाल करते हैं। आमतौर पर इसे पृथ्वी अवलोकन उपग्रह, मतलब जो अर्थ के ऊपर ऑब्जर्वेशन रखता है, अर्थ पर निगरानी रखता है। हमारा जो इंटरनेशनल स्टेशन है, स्पेस स्टेशन है, वो भी लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर में ही बना हुआ है दोस्तों। इसका ऑल्टीट्यूड अगर आप देखोगे तो at an altitude less than thousand kilometre but could as low as 160 kilometre above the earth. तो 160 किलोमीटर से लो अर्थ ऑर्बिट स्टार्ट हो जाता है, धरती से 160 किलोमीटर से ऊपर से लो अर्थ ऑर्बिट स्टार्ट हो जाता है और वो एक सौ किलोमीटर तक, सॉरी थाउजेंड किलोमीटर तक आपका होता है। जितनी भी आपकी अर्थ ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट्स है वो इसमें रखी जाती हैं। साथ ही साथ में हमारा जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है वो भी आपका लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर में स्थित है। दूसरा हमारा आता है दोस्तों मीडियम अर्थ ऑर्बिट, मियो जिसको हम कहते हैं, मध्यम पृथ्वी कक्षा। इसके अंदर में ये मान लो लियो और जियो के बीच में होता है, लो अर्थ ऑर्बिट और जियो सिंक्रोनस अर्थ ऑर्बिट के बीच में ये पाया जाता है दोस्तों। हम यहाँ पर नेविगेशन सैटेलाइट यूज करते हैं, जैसे जीपीएस है ना, तो जीपीएस आपका चलता है, तो जीपीएस के लिए हमने अलग अलग सैटेलाइट का कॉन्स्टिलेशन बना रखा है, एक तारामंडल बना रखा है, मतलब बहुत सारी सैटेलाइट लॉन्च कर रखी है। तो वो जो जीपीएस नेविगेशनल सैटेलाइट है वो सबकी सब मियो ऑर्बिट से हम उनको ऑपरेट करते हैं। फिर आता है जियो स्टेशनरी अर्थ ऑर्बिट, जिसको हम जियो कहते हैं। ये पृथ्वी के ठीक इक्वेटर के ऊपर ये आपका स्थित होता है दोस्तों। ये सैटेलाइट जो है ना ठीक ऊपर होती है, धरती से ये एक ही जगह पे दिखती है। इसमें हम कम्युनिकेशन सैटेलाइट यूज करते हैं जनरली। यहाँ पर जो हमारी दूर संचार के अंदर जो सैटेलाइट इस्तेमाल होती है वो यहाँ पे रखी जाती है। इसकी हाइट अराउंड छत्तीस हजार किलोमीटर तक होती है, ठीक है। सतह से छत्तीस हजार किलोमीटर तक का आपका geo earth orbit, geo stationary earth orbit होता है, जिसको हम जियो कहते हैं, ठीक है। फिर आता है हमारे पास पोलर ऑर्बिट, जिसको हम ध्रुवीय कक्षा कहते हैं दोस्तों। ये जो ऑर्बिट होता है ये अर्थ के पोल से पास होता है दोस्तों। इस सैटेलाइट, ये जो ऑर्बिट है, ये जो अर्थ की ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, मतलब जो पृथ्वी पर नजर रखती हैं, ठीक है, या जासूसी सैटेलाइट जो होती है जिससे जासूसी कराई जाती है दोस्तों, उन सैटेलाइट के लिए बेस्ट होता है क्या दोस्तों आपका पोलर ऑर्बिट। ये 200 से लेकर 1000 किलोमीटर की ऊंचाई तक ये पाए जा सकते हैं। इसके बाद आता है दोस्तों सन सिंक्रोनस ऑर्बिट, जिसको हम एसएसओ कहते हैं। यहां पर अगर हम बात करें तो जो एसएसओ है ये कांस्टेंट एंगल मेंटेन करके रखता है दोस्तों with relation to the sun, और इसको भी हम अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, पृथ्वी अवलोकन, ठीक है, उपग्रह के अंदर में इसको इस्तेमाल हम यहाँ पर करते हैं दोस्तों। A satellite in sun synchronous orbit would usually be at altitude of around 600 से लेकर 800 किलोमीटर। अगर कोई मान लो सन सिंक्रोनस ऑर्बिट के अंदर कोई सैटेलाइट है तो मान के चलो 600 से लेकर 800 किलोमीटर के बीच में वो सैटेलाइट आपकी मिलने वाली है, वो सैटेलाइट इस रेंज के अंदर में आपकी होने वाली है। यहां तक किसी को भी कोई दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या है तो आप पूछ सकते हो। सारे के सारे ऑर्बिट मैंने आपको बता दी हैं। सबसे पहला लियो ऑर्बिट, उसके बाद में दोस्तों आपका मियो ऑर्बिट, जियो ऑर्बिट, उसके बाद polar orbit and next is the sun synchronous orbit. अब इसके बाद और होता है जिसको हम बोलते हैं ट्रांसफर ऑर्बिट या जियो स्टेशनरी ट्रांसफर ऑर्बिट। देखो यार, ये एक स्पेशल टाइप के ऑर्बिट होते हैं, इनका हम इस्तेमाल करते हैं एक ऑर्बिट से जब हम दूसरे ऑर्बिट में किसी चीज को लेके जाते हैं ना, तो उस टाइम पे इनका इस्तेमाल करते हैं। They are basically very special kind of the orbit, transfer orbit भी हम इनको कहते हैं। फिर आता है एक वेरी लो अर्थ ऑर्बिट, ये बहुत ही सतह के क्या होता है, पास होता है, वी एल ई ओ इसको बोलते हैं दोस्तों, ये बहुत पास होता है, ठीक है। आप ये मान के चलिएगा it generally include altitude below 450 kilometre, 450 से नीचे होता है दोस्तों यहां पर, है ना। Satellite in V L E O experience more atmospheric drag. जितना आप नीचे सैटेलाइट रखोगे उतना ही आपके लिए चैलेंजिंग है। क्यों चैलेंजिंग है सर? क्योंकि नीचे एटमॉस्फेरिक ड्रैग जाता होता है, एयर की डेंसिटी, फ्रिक्शन, वो सब ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा जो ऑपरेटिंग कॉस्ट होता है आपका सैटेलाइट का वो बढ़ जाता है। किसमें दोस्तों? वेरी लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर। अब सर बात करते हैं what are the different benefits, ठीक है। अगर मान लो किसी देश के पास सैटेलाइट का एक बहुत अच्छा नेटवर्क है, ऐसे ऐसे अलग अलग देशों ने बना रखा है, तो क्या फायदा है सर ये सैटेलाइट के अच्छे अच्छे नेटवर्क, जैसे हमने बताया अमेरिका के पास सबसे ज़्यादा सैटेलाइट है, वो तो मिलिट्री सैटेलाइट की बात की हमने। बट मैं आपको बता दूं धरती के ऊपर ना, धरती आ, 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 इस वायुमंडल में आप देखोगे एक जाल सा बना पड़ा है इस प्रकार की सैटेलाइट का, और उन सैटेलाइट के सबके अपने अपने महत्व है। आज जितनी भी मॉडर्न चीज़ें आप यूज़ कर रहे हो, ठीक है, मोबाइल टेक्नोलॉजी, ये वो वो सब उसके बिना वो संभव ही नहीं था, वो पॉसिबल ही नहीं था। तो ये सब इन्हीं की वजह से तो हो पाता है दोस्तों। ग्लोबल कम्युनिकेशन आप सबको पता है दोस्तों, सैटेलाइट से ग्लोबल कम्युनिकेशन जो वैश्विक संचार है ये पॉसिबल हो पाता है। दुनिया आपस में कनेक्ट ही इन सैटेलाइट्स के माध्यम से है दोस्तों। आज कहीं पर भी बैठे आप कहीं पर भी बातचीत कर सकते हो just because of the satellite. दूसरा रिमोट इंटरनेट एक्सेस। देखो पहले यार इंटरनेट पहुंचाना बहुत मुश्किल होता था, बड़ी बड़ी मोटी मोटी तारें जो हैं वो धरती के अंदर बिछानी पड़ती थी, फिर फाइबर का जमाना आया। लेकिन आज जो है सैटेलाइट के माध्यम से इंटरनेट देने की बात हो रही है, चाहे फेसबुक की बात कर लो, चाहे वो ठीक है स्पेस लिंक जो कंपनी है एलॉन मस्क की, वो कह रही है कि भाई हम भी जो है end to end peer to peer internet connectivity देंगे। तो आगे जाके क्या होने वाला है दोस्तों, अभी तो शायद इंडिया में अभी नहीं है, बट आगे भविष्य के अंदर में दोस्तों इन सैटेलाइट्स के माध्यम से दुनिया के किसी भी रिमोट एरिया में आपको इंटरनेट मिल जाएगा, वो भी ब्रॉडबैंड की स्पीड से। जैसे अभी पहाड़ी वाले एरिया है, रिमोट दूर दराज के एरिया है ना, वहां पर फाइबर बिछाना संभव नहीं है दोस्तों। तो ऐसी अवस्था के अंदर में दोस्तों ये जो है इनसे रिमोट इंटरनेट एक्सेस जो है वो आपको दिया जाएगा। तो जो डिजिटल डिवाइड है वो और भी ज़्यादा जो है ब्रिज हो जाएगा, डिजिटल डिवाइड जो हमारा खत्म होगा। डिजास्टर मैनेजमेंट दोस्तों, जब कोई बड़ी प्रकार की त्रासदी आ जाए, कोई आपदा आ जाए, है ना, तो उस आपदा के दौरान में ना हमें इन प्रकार की चीज़ों का ना मॉनिटरिंग, ठीक है, डिजास्टर रिस्पॉन्स, इवैक्यूएशन में सहायता, इन चीज़ों की बहुत ज़रूरत पड़ती है। और डिजास्टर के दौरान दोस्तों आप यकीन मानिएगा इन जो हमारी सैटेलाइट्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। नेविगेशन, जीपीएस, आज आपको एक जगह से दूसरे जगह जाना है, ट्रांसपोर्ट, लॉजिस्टिक्स, आप देखिएगा खुद आप आज किसी भी जगह जिसका आपको रास्ता नहीं भी पता है वहां पे भी आप मुंह उठा के चल देते हो। क्यों? क्योंकि आपको पता है आपके पास में क्या है दोस्तों, जीपीएस है। आप लोकेशन डालोगे जीएस में और जी, जीपीएस आपको लेके चलेगा। क्या पहले ऐसा था? नहीं था ना, पहले रोकना पड़ता था, पूछना पड़ता था, या किसी एक ऐसे आदमी को साथ लेके जाते हैं जिसको रास्ता पता हो, बट अब जरूरत नहीं है। तो ये हमें सपोर्ट करता है दोस्तों नेविगेशन सिस्टम में, ट्रांसपोर्ट्स में, लॉजिस्टिक में, मिलिट्री ऑपरेशन के अंदर में भी जीपीएस सपोर्ट करता है, ठीक है। आपको पता है वैसे जीपीएस जो है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, इसका हम तो खैर मिलिट्री जो है इस्तेमाल कर नहीं सकते, बट अमेरिका वो तो करता होगा ना, ठीक है। तो जीपीएस सिस्टम से और इसी से सारी जो मिसाइल विसाइल है ना, ये सब इसी के माध्यम से चलती है। अर्थ ऑब्जर्वेशन, लगातार हम पृथ्वी को, अपने प्लैनेट को मॉनिटर कर सकते हैं। प्लैनेट को मॉनिटर हम कई तरीकों से करते हैं, जैसे आजकल हम क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं, आजकल हम एक्सट्रीम जो है क्लाइमेटिक इवेंट की बात करते हैं, हम कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ रहा है उसकी बात करते हैं। ये सब किससे संभव हो पाता है दोस्तों? अर्थ ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट से संभव हो पाता है। हम अपने प्लैनेट को कंसिस्टेंटली और कॉन्टिन्यूसली मॉनिटर कर पाते हैं। हमारी एनवायरमेंटल स्टडीज़ में हेल्प करता है, एग्रीकल्चर में हेल्प करता है, और जितने भी हमारे नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट है उनके अंदर भी दोस्तों हमारी ये क्या करता है, मदद करता है। नेशनल सिक्योरिटी के लिए इंपॉर्टेंट आपको पता है, आप अपनी डिफेंस में कैपेबिलिटीज़ बनाना चाहते हो, कम्युनिकेशन, सर्वे, सर्वेलेंस सिस्टम, वो सब हमें डेवलप करना पड़ता है दोस्तों, और वो सब सैटेलाइट के माध्यम से ही हो पाता है। बिना सैटेलाइट ये सारी चीज़ें नहीं हो सकती। तो राष्ट्रीय सुरक्षा के अंदर में भी इसका एक महत्वपूर्ण योगदान होता है। वेदर फोरकास्टिंग, कब कैसा मौसम होगा, कब कैसा नहीं होगा। अब जैसे आज अगर मैं आपको बताऊं तो आप अपना फ़ोन खोलते हो ना, ठीक है, जैसे कल परसों की बात है, कल परसों फ़ोन में आया हुआ था वेदर फोरकास्टिंग ऐप जो थी बता रही थी कि फोग अलर्ट है या एक्सट्रीम कोल्ड अलर्ट है। ये सब किसकी मदद से हो पाता है? सैटेलाइट की मदद से ही तो हो पाता है। और ये जो अलर्ट्स होते हैं वेदर फोरकास्ट, ये हमें बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे लिए दोस्तों, वेदर प्रिडिक्शन करने के लिए या खेती बाड़ी के लिए या जो एविएशन इंडस्ट्री है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हमें पता चल जाता है कि किसी प्रकार का डिजास्टर होने वाला है, तो उसमें भी आजकल आपको पता है दोस्तों इन्हीं सैटेलाइट का इस्तेमाल करके हम टेलीमेडिसिन दे रहे हैं, रिमोटली हम हेल्थ केयर सर्विसेज पहुंचा रहे हैं, है ना भाई। डॉक्टर को डायरेक्ट जाने की जरूरत नहीं है, अगर डॉक्टर नहीं पहुंच पा रहा कोई बात नहीं, टेलीमेडिसिन, हेल्थ केयर प्रोफेशनल वहीं से बैठा बैठा बात कर लेगा। ये सब इन्हीं सैटेलाइट के माध्यम से ऐसा हो पाया है दोस्तों, ठीक है, समझ में आ रही बात। चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हम रिलेटेड सर्च की बात करेंगे। रिलेटेड सर्च में मैं बात करना चाहूंगा सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल्स के बारे में, ठीक है। तो थोड़ा सा आप जीपीएस क्या होता है, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, जीएसएलवी क्या होता है, पीएसएलवी क्या होता है, इनके बारे में आप थोड़ा सा पढ़ेंगे। एंड साथ साथ में you have to look for the ISRO, आपको इसरो के बारे में भी देखना है, ठीक है।
इसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों प्रीलिम्स। देखो प्रीलिम्स में क्या-क्या पूछा जा सकता है, क्या पर्पज है इसका, और ये जो हम सैटेलाइट लॉन्च कर रहे हैं क्यों लॉन्च कर रहे हैं, मिलिट्री सैटेलाइट जो होती है वो क्या होती है, वर्तमान में भारत के पास कितनी सैटेलाइट है कितनी नहीं है, करंट में इंडिया की सैटेलाइट की पोजीशन क्या है, डिफरेंट ऑर्बिट्स के बारे में एंड बेनिफिट्स क्या है दोस्तों, एक अच्छा सैटेलाइट सिस्टम होने का क्या फायदा होता है आप लोगों के पास में, ये सब आपको बताना है। ठीक है, समझ में आ रही बात। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इंडिया हाल फिलहाल में ना अभी एग्रीमेंट, मतलब एक फाइनल एग्रीमेंट करने की तरार पे है अर्जेंटीना के साथ। आपको पता है दोस्तों आज भारत के अंदर में इलेक्ट्रिक मोबिलिटी का फ्लीट किस तेजी से बढ़ रहा है। हर जगह जहां आप जाओगे वहां पर बात हो रही है इलेक्ट्रिक मोबिलिटी की, वहां पर बात हो रही है चार्जिंग वाले व्हीकल्स की, चार्जिंग व्हीकल्स की, इलेक्ट्रिक गाड़ियों की बात हो रही है। ये इलेक्ट्रिक गाड़ियों की बात होना और इलेक्ट्रिक गाड़ियों का आना ये तब तक पॉसिबल नहीं है जब तक आपके देश के अंदर में, ठीक है, आप इस प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर लो। ये जो सारी गाड़ियां हैं इनके अंदर में क्या इस्तेमाल होता है दोस्तों, इन गाड़ियों की बैटरी बनाने के लिए आपको लिथियम आयन बैटरी चाहिए। आज भारत बहुत भारी और बहुत बड़ी मात्रा के अंदर में लिथियम आयन जो है, हम बेसिकली लिथियम जो है उसको इंपोर्ट कर रहे हैं, लिथियम की बैटरियां इंपोर्ट कर रहे हैं। अब भारत की कई सारी कंपनियां जो हैं वो अलग-अलग देशों के अंदर में जाके हम उनके साथ में एग्रीमेंट कर रहे हैं कि भाई भारत के अंदर में अगले आने वाले टाइम के अंदर में इतना पोटेंशियल है, तो हम चाहते हैं आप अपनी माइन हमें दे दो, हम आपकी माइन को क्या करेंगे, डेवलप करेंगे, बदले में रॉयल्टी वगैरह वो तो आपको मिलती ही रहेगी, बाकी हम यहाँ से मिनरल एक्सप्लोरेशन करेंगे। तो ये इंडिया के लिए एक सस्टेनेबल सप्लाई को इंश्योर करेगा। तो इसी दिशा में कदम है दोस्तों, India closing in on lithium deal with Argentina, tapping Australia and Chile, Australia and Chile too. तो भारत की कंपनी है जो लगातार अभी जो है लिथियम इसके लिए डील कर रही है, लिथियम डील हो रही है अर्जेंटीना के साथ, ऑलमोस्ट क्लोज होने वाली है। और साथ-साथ में ऑस्ट्रेलिया और चिली से भी बात चल रही है दोस्तों, ठीक है, कि भाई आप भी कर दो, मामला क्लोज कर लेते हैं आप लोगों के साथ में भी। तो इसी मुद्दे के ऊपर में हम बात करेंगे जीएस पेपर दो। पहली बात तो बायलेटरल, रीजनल और ग्लोबल ग्रुपिंग एंड एग्रीमेंट्स तो है ही है, साथ साथ में जीएस पेपर दो और ये जीएस पेपर तीन से संबंधित है। तीन से क्यों है दोस्तों, क्योंकि दो से तो इतना इसका कनेक्शन है क्योंकि अर्जेंटीना की बात हुई है दोस्तों, बट अगर मैं बात करूं जीएस पेपर तीन से ज्यादा रेलेवेंट है क्योंकि इसके अंदर में मिनरल रिजर्व की बात हुई है, ठीक है, मिनरल रिजर्व की हम बात कर रहे हैं। साथ ही साथ में दोस्तों इसमें बात हुई है साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, लिथियम आयन इलेक्ट्रिक मोबिलिटी की, और इसमें हम बात करेंगे दोस्तों किसकी, एनवायरनमेंट की। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है आपका ये, चलिए डिस्कस करते हैं इसको। तो इंडिया जो है अभी लगातार, अभी अगर हम देखें तो एक सिग्निफिकेंट डील हम साइन करने वाले हैं, पांच लिथियम ब्लॉक्स अर्जेंटीना के अंदर, ठीक है, उनके ऊपर हमारी निगोशिएशन चल रही है और निगोशिएशन अभी फाइनल स्टेज पे पहुंच गई है।
मिनिस्ट्री ऑफ माइन की तरफ से कंपनी है जिसका नाम है खांजी विदेश इंडिया लिमिटेड, शॉर्ट में काबिल कहते हैं इसको। तो उन्होंने पूरी प्रिलिमिनरी एक्सप्लोरेशन डेवलपमेंट एग्रीमेंट जो है वो साइन कर लिया है अर्जेंटीना अर्जेंटीनियन माइनर, अर्जेंटीना की जो माइनिंग कंपनी है जिसका नाम है आपका कैमीन, इसके साथ में, ठीक है। तो almost we are in the final state, initiate हो गया है, ठीक है। जो प्रिलिमिनरी एक्सप्लोरेशन और डेवलपमेंट एग्रीमेंट है ना वो लगभग लगभग शुरू हो गया है। साथ ही दोस्तों इस एग्रीमेंट का उद्देश्य क्या है? इन एग्रीमेंट का उद्देश्य यही है कि हम अर्जेंटीना के अंदर में ये पांच लिथियम जो है लिथियम मिनरल के रिजर्व हैं, इनको हम क्या करें, डेवलप करें, इनको हम एक्सप्लोर करें और यहाँ से हम लिथियम आयन निकालें। हम इनको एक्विजिशन इनकम करने लेंगे और फिर हम यहाँ से यहाँ से मिनरल निकालेंगे, ठीक है। एडिशनली कंपनी जो है अगर आप बात करोगे तो उन्होंने एक नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट भी साइन कर लिया है चिली की साथ में, ठीक है। चिली की जो माइनिंग कंपनी है एनामी, उसके साथ में उन्होंने भी एग्रीमेंट साइन कर लिया। वहां पर भी हम मिनरल एक्सप्लोरेशन, एक्सट्रैक्शन, प्रोसेसिंग वगैरह सब हम करने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों अभी ऑस्ट्रेलिया में भी बातचीत चल रही है, ठीक है। एक कंसल्टेंसी फर्म है पीडब्ल्यूसी, तो उन्होंने वाइबल इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट जो है वो ऑस्ट्रेलिया के अंदर में भी फाइंड आउट किया। तो कहने का मतलब क्या है दोस्तों, हम इलेक्ट्रिक मोबिलिटी और ग्रीन जो हमारा एक सस्टेनेबल एनवायरनमेंट की तरफ जो हमारा एक जो कॉज है उसको मद्देनजर रखते हुए दोस्तों we are in the negotiation process with the different country. अब बात करते हैं दोस्तों एक्विजिशन इन अर्जेंटीना। अर्जेंटीना में क्या मामला चल रहा है दोस्तों? In the past year India has in, in intensified its search for critical mineral. लगातार यार हम ढूंढ रहे हैं भाई, भाई हम क्यों ढूंढ रहे हैं दोस्तों? बिकॉज इंडिया के अंदर में ग्रीन एनर्जी का जो ट्रांजिशन है वो बहुत तेजी से हो रहा है। हम चाहते हैं हमारे कार्बन फुटप्रिंट कम हो, हम चाहते हैं हमारा कार्बन एमिशन कम हो, और अगर हम ये चाहते हैं तो हमारे लिए लिथियम एक विशेष खनिज है जिसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये जो बैटरियां हम बनाएंगे, जो हम जो पावर स्टोरेज के लिए जो बैटरी सिस्टम हम इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करेंगे, ये लिथियम से ही होगा, ठीक है। अर्जेंटीना की अगर हम बात करें तो उसके पास वास्ट लिथियम रिजर्व जो है वो पाए जाते हैं। वहां पे जाके हम बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव प्रोडक्शन कर सकते हैं और अर्जेंटीना हमारी जो डिमांड है उसका आइडियल सप्लायर हो सकता है दोस्तों। करंटली अगर मैं अर्जेंटीना के अंदर बात करूं तो अर्जेंटीना के अंदर दो एक्टिव लिथियम की माइन है। एडिशनली चौदह लिथियम प्रोजेक्ट अभी चल रहे हैं अर्जेंटीना के अंदर दोस्तों, या तो वो कंस्ट्रक्शन में है, एडवांस एक्सप्लोरेशन उनका हो रहा है, ठीक है, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट वो स्टेज के अंदर में है। एक बार जब ये सारे प्रोजेक्ट जो है ऑपरेशनल हो जाएंगे अर्जेंटीना के अंदर, तो अर्जेंटीना वर्ल्ड का नंबर वन लिथियम प्रोड्यूसर बन जाएगा, नंबर वन पे आ जाएगा, ठीक है। जो काबिल है अभी भारत की तरफ से, मिनिस्ट्री ऑफ माइन की तरफ से, ठीक है, खनिज Kabil board previously sanction the draft exploration and development agreement and subsequently the ministry approved a proposal to establish a branch office in Argentina. ठीक है, मतलब पूरी तैयारी है दोस्तों। इससे यार भारत को ना आगे आने वाले टाइम पे है ना, हम एक स्टेबल लिथियम सप्लाई जो है वो हम इंश्योर कर लेंगे। भारत के पास लगातार स्टेबल मात्रा में, बढ़िया मात्रा में एक स्टेबल सप्लाई जो है दोस्तों वो हम यहाँ पे इंश्योर कर पाएंगे। यहाँ पर आप मेरी बात समझ पा रहे हो दोस्तों? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सर लिथियम है क्या? देखो लिथियम एक सॉफ्ट, शाइनी और ग्रे मेटल होता है। ये पृथ्वी में पाया जाता है, क्रस्ट में पाया जाता है, हम खुदाई करके निकालते हैं। बहुत रिएक्टिव और बहुत एल्कलाइन मैटर है ये, अत्यधिक प्रतिक्रियाशील और क्षारीय धातु होती है। ये की एलिमेंट है आजकल की जो नई टेक्नोलॉजी है, है ना, उसमें ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। टेलीकम्युनिकेशन में, एरोस्पेस इंडस्ट्री के अंदर में। लिथियम से सिर्फ बैटरी ही नहीं बनती, लिथियम से और भी बहुत चीज़ें होती हैं, ठीक है। और वो चीज़ क्या है दोस्तों, इसका यूज़ होता है कहाँ पर दोस्तों, सिरेमिक्स के अंदर, glass, telecommunication and aerospace industry, ध्यान रखना है दोस्तों, ठीक है। लिथियम का हमें सबसे अच्छा जो हमें यूज पता है वो हमें पता है लिथियम आयन बैटरीज के अंदर में, बट और भी इसके बहुत उपयोग हैं। जैसे जो लुब्रिकेटिंग ग्रीस होती है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। हाई एनर्जी एडिटिव्स जो होते हैं, ठीक है, रॉकेट प्रोपेलेंट्स के हाई एनर्जी एडिटिव मतलब जिसको डाल के वो एकदम रॉकेट छू से उसके पास ज़्यादा पावर आ जाती है, उसमें इसका इस्तेमाल होता है। ऑप्टिकल मॉड्यूलेटर के अंदर में for mobile phone and and as a converter to tritium tritium used as a raw material for the thermonuclear reaction. सोचिए थर्मोन्यूक्लियर रिएक्शन के अंदर में भी आप लिथियम का इस्तेमाल कर रहे हो। तो हमें पता है लिथियम आयन बैटरी सिर्फ, लेकिन अगर हम देखें तो इसके भी और भी उद्देश्य हैं और भी बहुत सारे उपयोग हैं जिसके अंदर में लिथियम आयन को, लिथियम को हम इस्तेमाल करते हैं दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो लिथियम को हम अलॉय बनाने के लिए, मिश्र धातु बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर आप इसको एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के साथ मिला दो तो भाई साहब वो जो मिश्र धातु बनेगी वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होगी और बहुत ही ज़्यादा हल्की होगी। उसको हम बोलेंगे मैग्नीशियम लिथियम अलॉय, ठीक है। इसका इस्तेमाल हम आर्मर प्लेटिंग के लिए भी करते हैं, ठीक है। आर्मर प्लेटिंग समझते हो, जो गोलियों वोलियों से बचने के लिए जो इस्तेमाल किया जाता है। एयरक्राफ्ट में इसका इस्तेमाल होता है। बाइसिकल्स के जो फ्रेम्स होते हैं बहुत स्ट्रांग होते हैं ना बाइसिकल साइकिल के, वो इससे बनाए जाते हैं। और जितनी हाई स्पीड ट्रेन्स होती हैं उनके अंदर में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, है ना। अब इतनी सारी इस लिथियम आयन की यार, इतनी सारी लिथियम धातु की, मेटल की इतनी सारी उपयोगिता है, इसीलिए आज के टाइम पे लिथियम को व्हाइट गोल्ड भी कहने लगे हम कि सफ़ेद सोना है भाई ये तो, क्योंकि इसकी उपयोगिता इतनी है, इसलिए हम इसको सफ़ेद सोना। अब भारत की हालत जो है लिथियम के अंदर में बहुत अच्छी है नहीं। इंडिया में बहुत बड़ी मात्रा के अंदर में लिथियम नहीं पाया जाता, लेकिन भारत में जिस प्रकार से इलेक्ट्रिक व्हीकल की मार्केट बढ़ रही है, आज हम इलेक्ट्रिक व्हीकल की मार्केट भारत में अगर बात करें तो तीन सौ तिरासी दशमलव पाँच मिलियन डॉलर की इलेक्ट्रिक व्हीकल की मार्केट भारत के अंदर है, जो आगे जाके बढ़ने वाली है। मान रहे हैं हम 2030 तक ये मार्केट तीन सौ तिरासी पांच मिलियन से बढ़ के एक सौ बावन दशमलव इक्कीस बिलियन डॉलर की होने वाली है। इंडिया हर साल 450 मिलियन यूनिट लिथियम बैटरी की मंगवाता है, जिनकी टोटल वैल्यू है ninety, nine hundred twenty nine point two six million, यानी कि लगभग लगभग छियासठ हजार करोड़ की बैटरी हमने इंपोर्ट की हुई है दोस्तों। सम-, सोच लो आप, ठीक है। तो ये इतना ज्यादा हम बाहर से इंपोर्ट कर रहे हैं आज, तो कितनी जरूरत होगी हमारी, है ना। जो हमारे देश के अंदर स्कॉलर्स हैं वो इस बात को कहते हैं कि हमारा जिस प्रकार का ऑनगोइंग ट्रांजिशन चल रहा है, इंडिया जिस प्रकार से एक लो कार्बन इकोनॉमी बनने का प्रयास कर रहा है, जिस प्रकार से रैपिड एक्सपेंशन हो रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, फाइव जी नेटवर्क जिस प्रकार से बढ़ रहे हैं, ठीक है, जिस प्रकार से ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स जो है, बदल रही है, ये कह रहा है कि इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है इन सब चीजों के अंदर में, ठीक है। Scholar have argued that the ongoing global transition to low carbon economy, rapid expansion of artificial intelligence and 5G network will greatly reshape global and regional geopolitics. जिसके पास में आप सोचो इस रेयर मिनरल का रिजर्व होगा, जैसे लिथियम और कोबाल्ट का, वो बहुत ही क्रूशियल स्टेज पे बैठा हुआ है, ठीक है। जिनके पास में दो खनिज है ना, लिथियम और कोबाल्ट, आप समझिए जिसके पास सस्टेनेबल सप्लाई है लिथियम और कोबाल्ट की, वो बहुत ही, इसीलिए इनको हम लिथियम और कोबाल्ट को हम स्ट्रैटेजिक मिनरल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, कि बहुत इंपॉर्टेंट है आजकल की सारी टेक्नोलॉजीज के लिए। These minerals are very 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 important, that's why they are also known as the strategic minerals. Lithium reserve Bharat में अगर हम बात करें तो भारत में यार है नहीं। अगर मैं लिथियम इन्फर्ड रिजर्व जी थ्री की बात करूं, 5.9 मिलियन टन के अभी जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में जो सलाल हिमाना जो रेंज है, एरिया जो है UT of Jammu and Kashmir का, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू एंड कश्मीर के सलाल हिमाना क्षेत्र के अंदर में 5.9 मिलियन टन के लिथियम के जी थ्री रिजर्व जो है वो पाए गए हैं। इसके अलावा रेवांत हिल जो है दिगाना राजस्थान के नागौर डिस्ट्रिक्ट में, वहां पे भी थोड़े बहुत रिजर्व हैं, है ना। Around 1600 ton of lithium reserve were found in Madhya Mandya Karnataka के अंदर में 1600 टन लिथियम रिजर्व जो है वो यहाँ पे भी पाए गए हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट जो है एकदम दबा के लगी हुई है भाई लिथियम एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम के अंदर। हम अलग-अलग स्टेट के अंदर में जाके ढूंढ रहे हैं, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, जम्मू एंड कश्मीर, हम कहीं नहीं छोड़ रहे हैं, हम लगातार लग रहे हैं, देख रहे हैं कि कहीं तो मिलेगी, कहीं तो मिलेगी, कहीं तो मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा जो पिग्मेटाइट बेल्ट है हमारी उड़ीसा के अंदर में दोस्तों और छत्तीसगढ़ के अंदर, वहां पर भी माना जा रहा है कि कुछ लिथियम के रिजर्व पाए जा सकते हैं। स्पेकुलेशन ये भी है कि जो हमारा रण ऑफ कच्छ है गुजरात के अंदर, वहां पर भी लिथियम के रिजर्व जो हैं वो उपस्थित हैं, वो विद्यमान है, ठीक है। तो ये हमारा पूरा टॉपिक था, आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों यहां से समझना है कि जो इन्फर्ड रिजर्व होता है, जो मैंने अभी बोला जी थ्री जो कश्मीर में, वो क्या होते हैं। ऐसे ही UNFC 1997, challenges in the extraction of lithium, geopolitic geological survey of India and India की और अर्जेंटीना की रिलेशन क्या है। ये हमारा बेसिक पार्ट है रिलेटेड सर्च के अंदर जो हमें देखना है, ठीक है। इसके अलावा प्रीलिम्स की बात मैं करता हूं तो अबाउट लिथियम, एप्लीकेशन क्या है लिथियम की, where is lithium found naturally, lithium reserve Bharat में कितने हैं, भारत के अंदर में लिथियम किसका है, who owns the lithium in India, मतलब तुम्हारी जमीन में लिथियम है तो क्या तुम उसको निकाल सकते हो। अबाउट एक्विजिशन इन अर्जेंटीना, और ये अर्जेंटीना वाली जो न्यूज़ है ये भी आपसे पूछी जा सकती है कहीं ना कहीं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट हम बात करते हैं तो एक और न्यूज़ है, लखबीर सिंह संधू, इसको इनका शॉर्ट नाम है लांडा। लखबीर सिंह संधू जो है इनको एक इंडिविजुअल टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। लखबीर सिंह संधू को डिक्लेयर किया गया है एज एन इंडिविजुअल टेररिस्ट, ठीक है। अभी इंडिविजुअल टेररिस्ट क्या होते हैं, इनके अलावा और भी बहुत सारे लोग हैं जिनको इंडिविजुअल टेररिस्ट घोषित किया गया है। तो एक बार इनकी पूरी चार्जशीट, इनका इतिहास देख लेते हैं, कौन है भाई साहब ये, है ना। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने इनको डिक्लेयर किया है इंडिविजुअल टेररिस्ट। टेररिस्ट पहले एक ऑर्गेनाइजेशन को डिक्लेयर किया जाता था ना, आतंकवादी संस्था, लेकिन अब जो है इंडिविजुअल किसी एक व्यक्ति को भी आप टेररिस्ट घोषित कर सकते हो दोस्तों। तो इनके बारे में थोड़ा सा जानते हैं कौन है कौन नहीं है। जीएस पेपर दो, गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड इंटरवेंशन। तो कनाडा बेस्ड गैंगस्टर हैं बब्बर खालसा इंटरनेशनल लीडर लखबीर सिंह लंगा, ठीक है, इनको इंडिविजुअल टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया गया है यूएपीए के अंडर में। तो अभी इसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर की नोटिफिकेशन आ गई है, उसमें बोला गया है लंगा या इसको शॉर्ट में लांडा भी कहा जाता है इनको, ये क्लोज एसोसिएशन में है कनाडा बेस्ड जो प्रो खालिस्तान एलिमेंट है ना, ठीक है, सिख फॉर जस्टिस जिनके जो लीडर है आपके यहाँ पे इनके बेसिकली प्रो खालिस्तान एलिमेंट के, जिनका नाम है सिख फॉर जस्टिस, उनकी पार्टी है, उनके लीडर है गुरप, गुरपतवंत सिंह पन्नू, ठीक है। तो जो पन्नू जी हैं, पन्नू जी उनके क्लोज एसोसिएट है भाई। और साथ साथ में खालिस्तान टाइगर फोर्स के जो लीडर है हरदीप सिंह निज्जर, जिनकी हत्या के ऊपर में बहुत एक बड़ी कंट्रोवर्सी हो गई थी। तो माना जा रहा है दोस्तों पन्नू और निज्जर दोनों के साथ में इनके क्या है संबंध है, ये उनके क्लोज एलाई हैं, बहुत क्लोजली उनके साथ में एसोसिएट है। ये पचपनवें इंडिविजुअल्स थे जिनको टेररिस्ट डिक्लेयर किया गया था अंडर यूएपीए। यूएपीए के अंदर में आतंकवादी घोषित किए जाने वाले ये पचपनवें व्यक्ति थे। दो present Canadian government has not been very supportive in the recent times in the issue related to the Khalistan terrorist. इनके ऊपर करता है, ठीक है, वो सपोर्टिव भी नहीं है, उल्टा हरदीप सिंह निज्जर की डेथ रो के ऊपर में भारत और कनाडा के संबंध किस प्रकार से खराब हुए थे वो आप लोग सब जानते हैं, ठीक है। अब इनके अगेंस्ट में चार्ज क्या क्या है ये याद तो नहीं रखने, बट फिर भी जान लो क्योंकि इनके बारे में जान रहे हैं। तो लांडा बेसिकली ये टारन टारनटन इन पंजाब के रहने वाले थे। अब माना जाता है ये कनाडा के अल्बर्टा में रहते हैं। 2017 के अंदर में कनाडा भाग गए थे रिपोर्ट्स के अनुसार, और ये Pakistan based gangster turned terrorist Harvinder Singh के भी क्लोज अलाय हैं, मतलब उनके क्लोज एड हैं, उनकी क्लोजली ये मदद वदद करते रहते हैं, ठीक है।
अब ये कनाडा में बस गए हैं और इन्होंने pro Khalistan terror organisation BKI यानी कि बब्बर खालसा इंटरनेशनल से हाथ मिला लिया है, जो एक डेजिग्नेटेड टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। जुलाई 2011 के अंदर में the first case was registered against the Landa for a murder under the arm act at Harike Pattan. ठीक है, हरिके पतान के अंदर में पहला मर्डर और आर्म्स एक्ट जो है इनके ऊपर लगा था, 2011 की बात है। उसके बाद तो मतलब 18 क्रिमिनल केस इनके ऊपर और लगे, मर्डर, ड्रग स्मगलिंग, ये वो फलाना ढिमकाना। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अभी जो है एक आरपीजी अटैक हुआ था पंजाब पुलिस इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर मोहाली के अंदर। माना जाता है कि लांडा जो है उनके अंदर में भी ये शामिल थे, ये मतलब मेन कॉन्स्पिरेटर थे, इन्होंने ही उस सारी कॉन्स्पिरेसी को जो है वो तैयार किया था। ठीक है, इसके अलावा माना जाता है दोस्तों he is also a main conspirator in the planting and improvise explosive device IED under the sub inspector car in Amritsar. ठीक है, तो अमृतसर के अंदर में एक सब इंस्पेक्टर की कार के नीचे भी आईईडी लगा दिया था, तो माना जा रहा है कि उसके अंदर में भी यही मेन थे। अब ये यूएपी क्या होता है दोस्तों? तो दोस्तों यूएपी का मतलब होता है अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट। दोस्तों 1967 के अंदर में इसको बनाया गया था। इस प्रकार के जो एलिमेंट हैं, जो अलगाववादी आंदोलन चलाते हैं, जो राष्ट्र विरोधी गतिविधि करते हैं, उनसे निपटने के लिए दोस्तों इस, इस कानून को बनाया गया था। ठीक है, ये जो एक्ट है it provide for more effective prevention for certain unlawful activity. मान के चलो, देखो वैसे कानून और भी बहुत सारे हैं, परंतु अगर आप ऐसा कुछ काम कर रहे हैं जो देश की राष्ट्र, जो राष्ट्र के हित में नहीं है, जो नेशनल सिक्योरिटी के अगेंस्ट है, जो किसी प्रकार की टेररिस्ट एक्टिविटी से संबंधित है, तो उस प्रकार की गतिविधियों को प्रिवेंट करने के लिए, ऐसी अनलॉफुल एक्टिविटी को प्रिवेंट करने के लिए इस कानून को बनाया गया था। उसके बाद में कई बार इस कानून को हम बदल चुके हैं, 2004 में, 2008 में, 2013 में, 2019 के अंदर, और लगातार हमने इसमें कई चीजें जो हैं वो ऐड की हैं दोस्तों। ठीक है, कुछ और फीचर्स इसके बारे में बात कर ले यूएपीए का, तो इसके अंदर में यूएपी में अनलॉफुल एक्टिविटीज को डिफाइन किया है। क्या unlawful activity and prevention act है, तो इसके अंदर अनलॉफुल एक्टिविटी क्या होती है, तो ऐसी एक्टिविटी, किन एक्टिविटी को हम गैर कानूनी गतिविधि कहेंगे? तो it defines unlawful activity as any action that support और इंसाइट्स द सेशन और आपका secession of any part of the India और that questions और disrespect its sovereignty and territory of India integrity. गार इसमें वो गैर कानूनी गतिविधियों की बात की जाती है दोस्तों जिसमें ऐसे कार्य शामिल होते हैं जो भारत के किसी भी हिस्से के अधिग्रहण या उसके अलगाव का समर्थन करते हो, या अलगाव और जो है अधिग्रहण के लिए उकसाते हो, या इसकी संप्रभुता, भारत की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता के ऊपर में सवाल उठाते हो, या भारत की क्षेत्रीय अखंडता संप्रभुता का अनादर करते हैं, वो सारी चीजें हैं यूएपीए के अंदर में कवर होती है। इसमें टेररिज्म भी कवर होता है दोस्तों। टेररिज्म का मतलब क्या है, आतंकवाद का मतलब क्या है दोस्तों? आतंकवाद का मतलब है दोस्तों any act that cause और intent to cause death और इंजरी टू एनी पर्सन। आप कुछ ऐसा कर रहे हो जिससे किसी दूसरे व्यक्ति को या तो कोई हानि हो रही है ठीक है, या आपका पूरा पूरा आपका इंटेंशन है उसको हानि पहुंचाना, ठीक है, आप चाहते हैं कि उसको हानि पहुंचे, उसकी डेथ हो जाए, या आप किसी भी प्रकार की प्रॉपर्टी का को डैमेज करना चाहते हो, उसको डिस्ट्रक्ट करना चाहते हो, या धमकाना चाहते हो किसी को, या आप देश की यूनिटी, सिक्योरिटी और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के अगेंस्ट में हो, ये सारे चीजें क्या कहलाती है दोस्तों? आतंकवाद। आतंकवाद जो है वो कोई भी ऐसा कार्य के रूप में परिभाषित किया जाता है जो किसी व्यक्ति की मृत्यु या चोट का कारण बनता हो या करने का इरादा रखता हो, मतलब किसी व्यक्ति को मारने या चोट पहुंचाने का इरादा रखता हो, या किसी संपत्ति को नुकसान या विनाश करता हो, या जो भारत या किसी अन्य देश की एकता, सुरक्षा और आर्थिक स्थिरता के लिए स्थिरता को खतरे में डालता हो, उसको हम टेररिज्म की कैटेगरी में रखते हैं। इसको हमने नंबर ऑफ टाइम अमेंड किया रिसेंटली 2019 में हमने इसको अमेंड किया था। 2019 के अंदर में हमने इसमें कई सारे प्रोविजन इंक्लूड किए थे, जिसमें हमने टेरर फाइनेंसिंग, ठीक है, टेरर फाइनेंसिंग के अलावा साइबर टेररिज्म, इंडिविजुअल, पहले हम एक संस्था को ही आतंकवादी संस्था घोषित कर सकते थे, बट इस कानून के बाद में 2019 में जो हमने बदलाव किया, हमने कहा कि इंडिविजुअल व्यक्ति को भी हम टेररिस्ट डेजिग्नेट कर सकते हैं, उसकी प्रॉपर्टी को सीज किया जा सकता है, ठीक है। ये सारे प्रावधान हमने 2019 में ही ऐड किए थे। 2019 में इस जो हमने ये जो अमेंडमेंट किया था, इसके माध्यम से जो हमारी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए, उसको हम पावर देते हैं to investigate, prosecute the case under the UAPA. पूरे भारत के अंदर में कहीं पर भी अगर यूएपीए का मामला है तो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए जो है उसको इन्वेस्टिगेट करेगी और उस केस को प्रोसिक्यूट करेगी। इट प्रोवाइड डेथ पेनल्टी, ठीक है, हाईएस्ट पेनल्टी इसमें दी गई है डेथ पेनल्टी, साथ साथ में लाइफ इंप्रिजमेंट जो है ये हाईएस्ट पनिशमेंट है यूएपीए के अंडर में, ठीक है। It allows the detention of the suspect without charges और ट्रायल फॉर अप टू 180 डेज। भाई कोई भी व्यक्ति जिस पे शक हो प्रिवेंटिव डिटेंशन के तहत में, ठीक है, उसको आप पहले ही हिरासत में, जरूरी नहीं है उस पर चार्ज, देखो गिरफ्तारी दो प्रकार की होती है, पहली होती है कि आप पे शक है और आपको उठा लिया जाए, काम करने से पहले उसको बोलते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन, ठीक है। और एक होता है प्यूनिटिव, जो काम वाम कर दिया, कोर्ट में गए आप, कोर्ट में आप दोषी ठहराए गए, उसके बाद जेल जाते हैं, उसको बोलते हैं प्यूनिटिव। तो जो प्रिवेंटिव डिटेंशन है वो इसके अंदर में अलाउड है, आप शक के बिना पर किसी व्यक्ति को उठा सकते हो और 180 दिन तक आप उसको जेल में रख सकते हो विदाउट एनी चार्ज और ट्रायल। कोर्ट में लेके मत जाओ, ठीक है, मतलब आधे साल तो छः महीने उसको बढ़िया से आप हवालात की हवा जो है यूएपी के अंदर में खिला सकते हो, बिना बेल वेल कुछ नहीं मिलेगी उसको, ठीक है। फिर उसके बाद में मामला कोर्ट में जाएगा और जब कोर्ट इस बात से सेटिस्फाई हो जाएगा कि हाँ ये व्यक्ति गिल्टी नहीं है, तब उसको छोड़ा जाएगा, है ना। अब इसमें बात की गई कि कौन टेररिज्म कमिट कर सकता है।
टेररिज्म के अंदर में कौन कौन सी संस्थाएं इस, इसके लपेट में आ सकती हैं, तो केंद्र सरकार ने इस पे कुछ प्रोविजंस दिए गए हैं दोस्तों। इस एक्ट के तहत में केंद्र सरकार में designate an organisation as a terrorist organisation. केंद्र सरकार किसी भी संस्था को एक टेररिस्ट संस्था घोषित कर सकती है। कब दोस्तों? पहला, if it it commits और participate in the act of terrorism, यदि वो आतंकवादी कृत्य करता हो या उसमें किसी प्रकार का भाग लेता हो। दूसरा, if he prepare for terrorism, यदि वो आतंकवाद के अंदर में कि आतंकवाद करने की तैयारी कर रहा हो या आतंकवाद को बढ़ावा दे रहा हो। Is otherwise involve in the terrorism, या किसी और प्रकार से, ठीक है, उसने मदद की हो किसी की, किसी प्रकार से वो आतंकवाद में शामिल हो, ठीक है। अब दोस्तों ये तो सारे थे यूएपीए के बारे में। अब दोस्तों नंबर ऑफ टाइम यूएपीए से रिलेटेड कुछ कंसर्न्स भी बताए जाते हैं, यूएपीए का गलत इस्तेमाल भी होता है, ठीक है, तो इससे संबंधित कुछ चिंताएं भी हैं दोस्तों। भारत के अंदर में कई बार यूएपीए का इस्तेमाल हुआ है और अलग-अलग क्रिटिक्स कहते हैं कि ये इस्तेमाल गलत हुआ है। अलग-अलग लोग कहते हैं कि यूएपीए का इस्तेमाल भारत के अंदर में गलत वजहों से और गलत चीज़ों के लिए भी किया जाता है। तो वो क्या है, वो क्या कारण है जिससे हम थोड़े कंसर्न है यूएपीए को लेकर, तो मैं आपको बताना चाहूंगा। सबसे पहली बात है ब्रॉड डेफिनेशन। अगर आप देखोगे ना, अनलॉफुल एक्टिविटी की इतनी बड़ी परिभाषा दी गई है, टेररिस्ट एक्ट क्या है, अनलॉफुल एक्टिविटी क्या होगी, तो परिभाषा इतनी ब्रॉड है कि उसके अंदर में कोई भी इंटरप्रिटेशन ली जा सकती है। केंद्र सरकार के पास में एक वाइड पावर है, मतलब वो किसी भी गतिविधि को देश के अगेंस्ट में दिखा सकती है और किसी भी संस्था को टेररिस्ट संस्था घोषित, टेररिस्ट या टेररिस्ट संस्था या किसी भी व्यक्ति को टेररिस्ट घोषित कर सकती है। समझ रहे हो, ये अनलॉफुल एक्टिविटी शब्द समझ रहे हो, गैर कानूनी गतिविधि। अब गैर कानूनी गतिविधि तो बहुत सारी होती है भाई। बोला जाता है सड़क पे सिगरेट नहीं पीना, आप पी रहे हो सिगरेट, लेकिन केंद्र सरकार कह दे हाँ सड़क पे सिगरेट पी रहे हो, तुम देश की यूनिटी और एकता अखंडता के अगेंस्ट जा रहे हो, चलो भाई तुम भी टेररिज्म हो गए। तो ये बहुत बड़ी डेफिनेशन है, ठीक है, बहुत व्यापक परिभाषा है इसकी, और इसको मैनिपुलेट किया जा सकता है, इसको मिसयूज किया जा सकता है। कल होके मान लो कोई व्यक्ति या कोई संस्था सरकार के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट करे, सरकार के अगेंस्ट में बात करे, तो सरकार उस पर यूएपी लगा सकती है भाई, ठीक है। पर्सनल वेंडेटा इससे निकाला जा सकता है सरकार के द्वारा किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन, बिकॉज डेफिनेशन इतनी बड़ी है। So critics argued that the act definition of unlawful activity and terrorism act are overly broad broad and they can be interpreted subjectively, potentially leading to misuse और, uh, और टारगेटिंग ऑफ द डिसेंट, है ना। डिसेंट का मतलब क्या होता है कि लोग जो शिकायतें करते हैं ना, ठीक है, लोग जो अपनी असहमति जताते हैं, भाई सरकार ने कोई नीति बनाई और आप असहमत हो उससे और आप सरकार को क्रिटिसिज्म करते हो, सरकार की निंदा करते हो, सरकार आपको देशद्रोही बना देगी कि तो देशद्रोही आदमी है, सरकार के अगेंस्ट में बोल रहा है, ये तो राष्ट्र विद्रोही है, इस पे यूएपी लगाओ, इसको अंदर डाल दो। तो डेफिनेशन इतनी ब्रॉड है। तो ये सबसे पहला कंसर्न है कि जो अनलॉफुल एक्टिविटी की जो बात की जाती है, जो टेररिस्ट एक्ट की बात की जाती है, they are not clearly defined, वो डिफाइंड नहीं है यहाँ पे।
दूसरा प्रिवेंटिव डिटेंशन, निवारक हिरासत। दोस्तों यूएपीए के अंदर अगर आप देखोगे ना तो संदेह के आधार पर आप किसी व्यक्ति को धर सकते हो, उसको निवारक हिरासत में ले सकते हो, ठीक है। एक बहुत बड़ा कंसर्न है और ये इंडिविजुअल का जो इंडिविजुअल राइट्स होते हैं, फंडामेंटल राइट, ये उसका भी वायलेशन करता है दोस्तों। क्योंकि जब आपने किसी व्यक्ति, देखो होना क्या चाहिए, कोई आदमी जेल में तब जाना चाहिए जब उस पर अपराध सिद्ध हो जाए, लेकिन इसके तहत में आप किसी भी इंडिविजुअल को उठा के छः महीने बिना किसी ट्रायल और कार्रवाई और चार्ज के तुम उसको जेल की हवा खिला सकते हो, बढ़िया से, है ना। दूसरा है designation of organisation. There are concern about the lack of transparency and a potential for arbitrary designation of organization as unlawful, which can have serious consequences for individual associated with them. अब एक बात सोचो तुम, मान लो किसी भी व्यक्ति को तुम्हें टेररिस्ट एक बार डिक्लेयर कर दिया, चाहे गलत हो, लेकिन तुम टेररिस्ट डिक्लेयर हो जाओ या तुम्हारी कोई संस्था है जिसको सरकार एक बार टेररिज्म से रिलेट कर दे या टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर दे, तो हो लिया ना फिर तो मतलब क्या ही बचता है, कुछ बचता है फिर? फिर क्या ही बचता है सर, कुछ नहीं बचता। आपकी इमेज उन पे क्या प्रभाव पड़ेगा आप समझ सकते हो, ठीक है, किस प्रकार से वो आपकी इमेज को डेंट पहुंचाएगा, किस प्रकार से वो आपके लिए खराब होगा, ठीक है, यू कैन इमेजिन, है ना। इसके बाद बात करते हैं लिमिटेड जुडिशियल रिव्यू। अब एक बार मान लो सरकार ने अगर आपको या आपकी संस्था को टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया तो आपके पास कोर्ट में जाने का प्रावधान बहुत कम है। आप उस डिटेंशन को, उस गिरफ्तारी को आप कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकते, ठीक है। जुडिशियल रिव्यू जो है इसमें बहुत ही सीमित है। This act place restriction on judicial review. इस अधिनियम के अंदर न्यायिक समीक्षा पर प्रतिबंध लगाया लगाया गया है, ठीक है। तो यहां पर एक इंडिविजुअल के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है कि वो उसको इफेक्टिव, अगर वो गलत तरीके से फंसा है तो उसको कोर्ट के माध्यम से जल्दी से न्याय नहीं मिल पाता। इसके बाद है फ्री स्पीच, है ना। तो अपने आप में यूएपीए का इस्तेमाल जो है दोस्तों अलग अलग माना जाता है कि कई क्रिटिक्स कहते हैं कि सरकार इसका इस्तेमाल करती है, ठीक है, कि फ्री स्पीच को रोकने के लिए, ठीक है। जो लोग नाखुश हैं सरकार के प्रति, असहमति जताते हैं, उनको सरकार फिर अनलॉफुल एक्टिविटी और एक्टिविस्ट ब्रांड करके, ठीक है, तो उनको बस ये चुप कराने के लिए उनका उपयोग में लाया जाता है। Critics argued that UAPA can be used to stifle free speech and dissent as individuals may fear being labelled as supporter of unlawful activity for expressing their opinion. तो इसलिए वो चुप हो जाएगा कि यूएपीए का धमकी दे दी तो फ्री स्पीच भी इससे हैम्पर होती है। अच्छा, इसमें एक प्रोविजन और है, जैसे सामान्यतः क्या होता है कि मान के चलो आपने कोई क्राइम किया है या नहीं भी किया, और पुलिस जब आपको ठोकती है, पीटती है, मारती है, तो उसमें मान लो उस समय आदमी ने कह दिया डर में कि हाँ मैंने काम किया है, तो वो होता है कि पुलिस के सामने दिया गया बयान कोर्ट के अंदर एडमिसेबल नहीं होता।
मतलब अगर आपने पुलिस को कोई स्टेटमेंट दी है, पुलिस ने ज़बरदस्ती आपको कोई स्टेटमेंट ली है, ले ली आपसे, तो आप कोर्ट में उससे बदल सकते हो, आप कह सकते हो कि पुलिस ने ज़बरदस्ती ली है, ठीक है भाई, पुलिस ने मेरे पे दबाव डाला और ये मेरी स्टेटमेंट ज़बरदस्ती पुलिस ने जो है इसको मैनिपुलेट किया है। लेकिन इस केस में जो आपने पुलिस के सामने बयान दिया है ना, वो सही माना जाता है, ठीक है। मतलब पुलिस के सामने दिया गया स्टेटमेंट आपका कोर्ट में एडमिसेबल है। अगर सही मामलों में है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मान लो अगर इस कानून का गलत उपयोग करके किसी गलत व्यक्ति को फंसाया गया है तो उसकी तो जिंदगी बर्बाद होगी ना भाई, ठीक है। तो वहां पर एक ये बड़ा कंसर्न है। लैक ऑफ सेफगार्ड दोस्तों, इसमें एडुकेट सेफगार्ड नहीं है कि इसका मिसयूज किया जा सकता है, ठीक है। इसको जैसे नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है, है ना भाई, कोई भी एक जब बड़ी शब्द, ये बहुत मतलब एब्रप्ट पावर है सरकार के हाथ में, केंद्र सरकार के हाथ में, तो मान के चलो अगर सरकार इसका गलत इस्तेमाल करे तो ऐसा कोई ओवरसाइट मैकेनिज्म नहीं है जो अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी इंश्योर करे। सरकार खुले में इसका इस्तेमाल कर सकती है, कुछ भी कर सकती है। So lack of safeguard is again a big concern with related to the UAPA act, ठीक है। The, these concern highlight the ongoing debate about finding a balance between national security measures and safeguarding individual rights. तो इसी वजह से दोस्तों आज दुनिया भारत के अंदर में एक डिबेट चल रहा है कि एक तरफ आपको नेशनल सिक्योरिटी को बचाना है, नेशनल सिक्योरिटी की रक्षा करनी है, और दूसरी तरफ आपको क्या करना है दोस्तों, दूसरी तरफ आपको इंडिविजुअल्स का जो राइट टू फ्री स्पीच है उसको भी आपको प्रोटेक्ट करना है। तो दोनों के बीच में एक सामंजस्य बनाना है, तो उसका आज के टाइम पे एक लड़ाई है दोस्तों, ठीक है। फरवरी 2023 सेंट्रल गवर्नमेंट ने Khalistan tiger force and Jammu and Kashmir Ghaznavi force, ये दो ऑर्गेनाइजेशन है जिसको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया गया था अंडर यूएपीए। ये थोड़े दिन पहले की बात है, ठीक है। तो आप चाहो थोड़ा सा एनआईए के बारे में समझ लेना, ये क्या चीज़ें होती हैं, थोड़ा सा आपको बस पता होना चाहिए और कुछ नहीं है। बात करते हैं प्रीलिम्स के अंदर में। So these are things which can be asked you in the prelims, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो मैं बताना चाहूँगा अभी न्यू ईयर पे यार एक Membership के अंदर में एक डिस्काउंट है, 20% ऑफ आपको मिल रहा है। Membership का मतलब है जितने भी कोर्स होंगे सारे के सारे आपको एक्सेस मिलेंगे सबकी। अनलिमिटेड बार आप देख सकते हो, रिकॉर्डिंग आपके पास अवेलेबल रहेगी, कितनी बार भी देखो। Personal mentorship, answer writing, prelims, mains, interview guidance, सारी चीज़ें आपके पास में रहेंगी। एक साल, दो साल, तीन साल और छः महीने का इंटरव्यू, सॉरी ये जो गाइडेंस प्रोग्राम है वो आपके पास है। तो अगर आप लोगों को जुड़ना है तो आप कॉल कर सकते हो double eight double zero eight zero five six zero three के ऊपर और आप अपनी सीट रिजर्व कर सकते हो, ठीक है। ज्योग्राफी ऑप्शनल मैंने बताया, जो मेरे पुराने स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ज्योग्राफी ऑप्शनल, अगर आप मेरे पहले के स्टूडेंट्स थे तो आपके लिए ज्योग्राफी ऑप्शनल जो है वो भी एक अच्छे डिस्काउंट पे मिल रहा है, जिसका प्राइस है थर्टी थाउजेंड, आपको सिर्फ टेन थाउजेंड में मिल रहा है। ये न्यू ईयर सेल है, बट याद रखना it's a limited time offer. तो जिसको अगर लेना है तो फटाफट आप कॉल करके अपना बुक कर सकते हो, आप ले सकते हो इसको, ठीक है। अब कई बच्चे इसमें भी कहेंगे सर बहुत महंगा है, इससे सस्ता तुम्हें ज़िंदगी में कुछ मिलेगा नहीं, और इतना कोई गरीब होता भी नहीं है, ठीक है। फिर तुम ड्रामे करते हो, तुम्हें पढ़ना नहीं होता, फिर तुम बस ऐसे ही चाहते हो कि बस ऐसा ही चीज़ चलती रहे। आगे बढ़ते हैं, Interest hike on the two small saving scheme, ठीक है। सरकार ने अभी दो छोटी स्मॉल सेविंग स्कीम है जिनके ऊपर इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया है, ठीक है। दोस्तों समय समय पर सरकार जो है ये स्मॉल सेविंग स्कीम के इंटरेस्ट रेट को बढ़ाती रहती है, ठीक है। गोपीनाथ स्वामी कमेटी है, उसकी सिफारिश के आधार पर इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया और घटाया जाता है। तो कौन कौन सी इंटरेस्ट रेट है भारत के अंदर वो मैं आपको सब बताऊंगा। इस स्मॉल सेविंग स्कीम का पर्पस क्या होता है कि जो हमारे देश के अंदर में जो आम आदमी है वो इन स्कीम के माध्यम से अपना पैसा बचा सके, पैसा बढ़ा सके, ठीक है, ये उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो interest rate on two small saving scheme hiked by January March 2024, GS paper 3, Indian economy and issue related with it. तो सरकार ने दो स्कीम का इंटरेस्ट रेट जो है वो बढ़ा दिया है दोस्तों। वो दो स्कीम कौन कौन सी है वो मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। दो स्कीम के ऊपर बढ़ाया है दोस्तों। The rate of interest on three year time deposit schemes has been increased by 10 basis point. 10 basis point का मतलब है 0.1%, ठीक है, समझ में आ रही बात। तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है three year time deposit scheme उस पर बढ़ा के 10 बेसिस पॉइंट बढ़ा दिया। मतलब पहले 7% का इंटरेस्ट रेट मिल रहा था, अब साढ़े सात पॉइंट वन परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिल रहा है। इसके अलावा सुकन्या समृद्धि अकाउंट स्कीम है, इसके अंदर में जो 20 बेसिस पॉइंट से बढ़ाया, यानी कि 0.2% से इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया गया है। तो पहले, पहले 8% का इंटरेस्ट रेट मिल रहा था, अभी यहाँ पर 8.2% का इंटरेस्ट रेट मिल रहा है दोस्तों। बाकी की जितनी भी स्मॉल सेविंग स्कीम है उनका इंटरेस्ट रेट सेम रखा गया है। अब यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से दो बातें इंपॉर्टेंट है। पहली बात क्या है, हमारे पास कितनी स्मॉल सेविंग स्कीम है। दूसरा, इन स्मॉल सेविंग स्कीम का जो इंटरेस्ट रेट है बढ़ाना है घटाना है वो किस बात से तय होता है, दोनों बताऊंगा मैं दोस्तों। सो बेसिस पॉइंट क्या होता है मैंने बता दिया दोस्तों। 100 बेसिस पॉइंट को बीपीएस को हम कितना मानते हैं दोस्तों, 1% मानते हैं। तो मान लो मैं 10 बीपीएस की बात करता हूं, इसका मतलब हो गया 0.1%। मैं 20 बीपीएस की बात करता हूं दोस्तों, इसका मतलब हो गया 0.2%। मैं अगर 70 बीपीएस की बात करता हूं दोस्तों, इसका मतलब हो गया 0.7% और 100 बीपीएस का मतलब हो गया 1%। ये बात समझ में आ गई आपको, ठीक है। ये हो गया बेसिस पॉइंट। इसके अलावा ये जो इंटरेस्ट रेट है ये कितनी ऑफन हम चेंज करते हैं, इनमें परिवर्तन कितनी बार होता है। तो जो इंटरेस्ट रेट है ये गवर्नमेंट की जो लॉन्ग टर्म सिक्योरिटी होती है ना, सरकार आपको पता है ना गवर्नमेंट की सिक्योरिटी रिलीज करती है, तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी के ऊपर में जो यील्ड होता है, यील्ड उस यील्ड के ऊपर में इनका इंटरेस्ट रेट डिसाइड होता है। इसके लिए दोस्तों श्यामला गोपीनाथ कमेटी है, उसमें एक तरीका बताया गया कि कैसे आप इन स्मॉल सेविंग स्कीम का इंटरेस्ट रेट जो है वो तय करोगे। ठीक है, कमेटी ने सजेशन दिया हुआ है कि जो गवर्नमेंट स्कीम्स, ये जो स्कीम है गवर्नमेंट के जो बॉन्ड है उनकी जो यील्ड होती है, yield of the government bond, उसके ध्यान में रखते हुए जो यील्ड मिल रही है गवर्नमेंट बॉन्ड पे उससे 50 से लेकर 100 बेसिस पॉइंट ज्यादा करके आप इस पे इंटरेस्ट पे आप इन स्कीम्स के अंदर में आप इनका इंटरेस्ट रेट रख सकते हो। The interest rate of small saving scheme are intricately tied with the yield of 10 year government security bond. याद रखना दो बातें, पहली बात श्यामला गोपीनाथ कमेटी, और दूसरी बात याद रखना कि सरकार जो ये इंटरेस्ट रेट देती है स्मॉल सेविंग स्कीम पे वो 25 से लेकर 100 बेसिस पॉइंट के बीच में होता है, 0.25% से लेकर 1% ऊपर नीचे होता है। किससे? जो हमारी 10 साल का गवर्नमेंट का जो यील्ड, गवर्नमेंट के 10 साल के जो सिक्योरिटी होते हैं ना, ठीक है, government security in the secondary market, उसके अनुरूप ये तय होते हैं। भारत में कई सारी स्मॉल सेविंग स्कीम है, इसके माध्यम से यार इंडिविजुअल अपना पैसा बचाते हैं, सेव करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं। अब ये जो स्कीम्स हैं वो कौन-कौन सी हैं? जैसे एक पहली स्कीम है पब्लिक प्रोविडेंट फंड, पीपीएफ। पीएफ कटता है ना, तो पीपीएफ होता है लॉन्ग टर्म सेविंग स्कीम है जिसमें लॉक इन पीरियड 15 साल का होता है, इसमें काफी सारे टैक्स बेनिफिट भी मिलते हैं। फिर आता है सुकन्या समृद्धि योजना, ये जो गर्ल चाइल्ड है उनको, उनके लिए लॉन्ग टर्म सेविंग स्कीम ये प्रोवाइड करता है, इस पे इंटरेस्ट रेट और टैक्स बेनिफिट थोड़ा सा ज्यादा होता है। फिर आता है हमारा नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, ये फिक्स्ड इनकम इन्वेस्टमेंट है, इनका मैच्योरिटी पीरियड होता है 5 से 10 साल और ये भी आपको फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट प्रोवाइड करते हैं। फिर हमारी आती है senior citizen saving scheme, S S C S S बोलते हैं इनको, ये सीनियर सिटीजन्स के लिए होती है स्कीम, ठीक है। They require offering regular income, इसका उद्देश्य होता है कि रेगुलर इनकम जो हमारे सीनियर सिटीजन्स को उनको मिल सके। Post office monthly income scheme, ठीक है, इसके अंदर में भी फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है आपको और इसमें 5 साल तक आप इन्वेस्ट कर सकते हो, स्मॉल सेविंग स्कीम है। किसान विकास पत्र, ये भी एक सेविंग स्कीम है दोस्तों, ठीक है, इसमें भी एक फिक्स इंटरेस्ट रेट मिलता है दोस्तों, doubling the investment in a pre determined period, तो एक टाइम के बाद में आपने जो इन्वेस्ट किया पैसा डबल हो जाता है। Post office time deposit scheme, जैसे बैंक में फिक्स डिपॉजिट होता है ना, फिक्स डिपॉजिट होता है एफडी, उसी प्रकार से यहाँ पर भी होता है दोस्तों, इसमें फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट आपको मिल जाता है। अटल पेंशन योजना, ये पेंशन योजना है दोस्तों, ठीक है, रिटायरमेंट के बाद में आपको एक मंथली पेंशन मिल जाएगी, अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए स्कीम है। प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री व्यय वंदना योजना, ये भी एक पेंशन स्कीम है सीनियर सिटीजन्स के लिए, ताकि उनको यार जब वो बुढ़े हो जाएंगे तो उस टाइम पे एक रेगुलर पेंशन उनको मिलती रहे, रेगुलर पे आउट्स मिलता रहे उनको, है ना। अब सर इनके बेनिफिट क्या है, इतनी सारी स्कीम मैंने पढ़ाई, अब ये पता होनी चाहिए आपको, ठीक है। ये जो स्कीम्स के नाम है, you must know this name, आपको पता ही होने चाहिए, ये नाम बहुत ज़रूरी है। बात करते हैं सर इनके बेनिफिट क्या है। देखो सबसे पहला सेफ्टी एंड सिक्योरिटी।
गवर्नमेंट ने इतनी सारी स्कीम बनाई है, पीपीएफ हो गया, एनएससी हो गया, सीनियर सिटीजन के लिए हुआ। इससे क्या होता है, बेसिकली सोशल सिक्योरिटी नेट प्रोवाइड करता है। ये हमारे देश के अंदर में एक वल्नरेबल पॉपुलेशन है, ठीक है, उसको ये एक सिक्योरिटी नेट प्रोवाइड करता है कि कल होके उनके पास कोई अनफोर्सिन सर्कमस्टांसेस आ जाए तो उनको ये रहे कि हाँ यार एक स्कीम के अंदर में हमारा पैसा पड़ा है, तो एक सेफ्टी और सिक्योरिटी नेट प्रोवाइड कर रहा है। उनको इस पर फिक्स रिटर्न भी मिलता रहता है, ठीक है, तो एक स्टेबल सोर्स ऑफ इनकम भी है, उनका इन्वेस्टमेंट सोर्स भी है। साथ साथ में यार इनके तहत में जब वो इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो जो टैक्स बेनिफिट है सेक्शन 80C के तहत में जो इनकम टैक्स एक्ट है, तो वहां पर भी उनको फायदे मिलते रहते हैं। लॉन्ग टर्म सेविंग स्कीम भी है कई सारी, जैसे पीपीएफ हो गया, एसएसवाई हो गया, तो ये एक व्यक्ति को लॉन्ग टर्म में सेव करने के लिए एनकरेज करते हैं ताकि एक आदमी लॉन्ग टर्म में सेव कर सके और बाद में अपने बच्चों की एजुकेशन, मैरिज वगैरह के लिए पैसा उसको जो है मिल जाए। रिटायरमेंट स्कीम है तो ताकि वो रिटायरमेंट के बाद उसको एक सिक्योरिटी मिल जाए। तो ये सोशल सिक्योरिटी नेट प्रोवाइड करते हैं, रेगुलर इनकम भी प्रोवाइड करते हैं कई लोगों के लिए। Senior citizen saving scheme and post office monthly income scheme provide regular, regular income through the interest payment, making them suitables for the retiree. जो रिटायरमेंट लेते हैं ना उनके लिए, ठीक है, उनके लिए भी एक सूटेबल रेगुलर इनकम का सोर्स है, ठीक है। तो ये हो गया। थोड़ा सा श्यामला गोपीनाथ कमेटी के बारे में आप थोड़ा सा जान लेना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये सारी चीजें हैं, थोड़ा इन पे ध्यान देना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट बात करते हैं पीएम स्वनिधि स्कीम। तो कोरोना के टाइम पे जो हमारे भाई बहन थे जो सड़कों के ऊपर रेहड़ी लगा के सामान बेचते थे, तो उनको लोन देने के लिए प्रधानमंत्री के द्वारा ये स्कीम चलाई गई थी, पीएम स्वनिधि स्कीम इसको नाम दिया गया था। इसकी फुल फॉर्म क्या थी दोस्तों? Striving for Atmanirbhar Bharat, PM street vendor Atmanirbhar Nidhi, जिसको हमने नाम बोला था पीएम स्वनिधि, ठीक है। स्ट्रीट वेंडर के लिए स्कीम थी बेसिकली। तो इसी के ऊपर में अभी एक डेटा आया है, एक डेटा आया है दोस्तों क्या कि 57.83 lakh street vendor have benefited from the PM SVANidhi scheme. ये बताया जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, पार्लियामेंट के अंदर डेटा रखा जाएगा, रिपोर्ट रखी जाएगी, और साथ साथ में भी चुनाव भी है ना, तो कौन सी स्कीम से कितना फायदा हो रहा है ये सब बताए जाएंगे दोस्तों। तो बोला गया कि जो पीएम स्वनिधि है भाई, इससे अच्छी खासी मात्रा के अंदर में, अ, माइक्रो क्रेडिट फैसिलिटी के माध्यम से और अफोर्डेबल लोन्स दिए गए हैं स्ट्रीट वेंडर को, जो इस प्रकार से रेहड़ी वेहड़ी पर अपना सामान बेचते हैं, ठीक है। तो स्कीम में बताया गया टोटल सत्तावन दशमलव तिरासी लाख स्ट्रीट वेंडर जो है ना, उनको इससे फायदा हुआ है। किससे? स्वनिधि स्कीम से उनको फायदा हुआ है। ये स्कीम कोविड नाइन्टीन के दौरान, पेंडेमिक के दौरान इसको लॉन्च किया गया था ताकि जो हॉकर्स हैं उनको अफोर्डेबल लोन्स दिए जा सके। Around 45% of women street vendor have received loans and 72% of the beneficiaries are from the marginalized sections.
ये जो स्कीम है it is also apart from disbursing substantial loan has also facilitate digital transaction. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। देखो इन लोगों के अंदर में डिजिटल ट्रांजैक्शन, आज आप एक रेडी पे जाओगे ना, पेटीएम लगा हुआ है, अब वो भी डिजिटली ट्रांजेक्ट करते हैं, डिजिटल ट्रांजैक्शन करते हैं। सरकार ने स्पेशल इंसेंटिव दिया है कि अगर आप डिजिटल लेन देन करते हो तो इतना आपको रीइंबर्समेंट मिल जाएगा सरकार की तरफ से। तो ना केवल इसमें लोन मिला है बल्कि इसके माध्यम से डिजिटल ट्रांजैक्शन को भी सरकार ने बढ़ाया है दोस्तों। इस स्कीम के माध्यम से उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस भी मिल रहा है और साथ साथ में जो उनकी मार्केट रीच है स्ट्रीट वेंडर की, वो भी क्या हो रही है दोस्तों, एक्सपेंड हो रही है। ठीक है, पीएम स्वनिधि एक special micro credit, micro credit मतलब छोटा अमाउंट में, बहुत बड़ी मात्रा में लोन नहीं देता, माइक्रो क्रेडिट फैसिलिटी है दोस्तों। इसको ministry of housing and urban affair के द्वारा 1 जून 2020 को लॉन्च किया गया था दोस्तों। किस लिए? ताकि अफोर्डेबल लोन्स जो हैं वो प्रोवाइड किए जा सके टू द स्ट्रीट वेंडर्स। ठीक है, इसमें कोलैटरल फ्री लोन दिया जाता है, जिसका वर्किंग कैपिटल जो होता है लोन का वो होता है लगभग लगभग आपका दस हजार रुपए एक साल के लिए लोन दिया जाता है दोस्तों। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। सेंट्रल सेक्टर मतलब ये पूरी तरीके से केंद्र क्षेत्र की योजना है दोस्तों। एंटायर कंट्रीब्यूशन जो आता है वो केंद्र सरकार से आता है। इसके अंदर में किसी प्रकार का कोलैटरल आपसे नहीं लिया जाता और दस हजार रुपए का लोन एक साल के लिए दिया जाता है। अगर ठीक है टाइमली रीपेमेंट करते हो तो दूसरे बार में बीस हजार और तीसरी बार में पचास हजार रुपए तक का लोन दे दिया जाता है। अगर आप रेगुलर टाइम पे पेमेंट कर रहे हो, रेगुलर पेमेंट जो कर रहा है उसको इंसेंटिवाइज किया जाता है सेवन परसेंट पर एनम के हिसाब से उनको इंटरेस्ट के ऊपर में सब्सिडी दी जाती है दोस्तों। ठीक है, डिजिटल ट्रांजैक्शन करने वालों को रिवॉर्ड दिया जाता है, कैशबैक मिलता है अप टू बारह सौ रुपये पर ईयर, बारह सौ रुपये पर ईयर तक का कैशबैक इनको मिल जाता है दोस्तों। ठीक है, अब इस स्कीम को ना दिसंबर 2024 तक एक्सटेंड कर दिया गया है। इस स्कीम के कुछ फीचर्स हैं जैसे मैंने बताया, पहला तो फाइनेंशियल असिस्टेंस इसमें दिया गया था भाई, है ना, दस हज़ार रुपये तक का लोन दिया जा रहा है, मंथली रिपेमेंट में आप कर सकते हो। दूसरा, जो टाइम से लोन भर रहे हैं सरकार उनको इंटरेस्ट सब्सिडी दे रही है एट सेवन परसेंट पर एनम। ये भी एक अच्छी बात है, अगर आप टाइम से लोन लिया आपने भर रहे हो टाइम से तो सात परसेंट आपको इंटरेस्ट पे सब्सिडी सरकार दे रही है, तो ब्याज अनुदान यहाँ पे मिल रहा है। इसके अलावा डिजिटल पेमेंट्स को सरकार एनकरेज कर रही है, है ना। अब इकोनॉमी कैशलेस हो रही है, अब ये लोग भी डिजिटली लेन देन कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप डिजिटल लेन देन ले सरकार कह रही है बारह सौ रुपये तक का कैशबैक हम आपको देंगे, ठीक है ना, समझ में आ रही बात। इसके माध्यम से सरकार जो है वो अलग-अलग टाइप के बेनिफिशरीज को आइडेंटिफाई कर रही है, सरकार प्रायोरिटाइज कर रही है और उनके लिए विशेष प्रकार की स्कीम जो है उस वल्नरेबल सेक्शन के लिए सरकार बना पा रही है। आपको पता है दोस्तों ये स्कीम हम कब लेके आए थे सरकार, कोविड नाइन्टीन पैंडमिक के टाइम पे दोस्तों। सब जगह लॉकडाउन था, लोग घर से बाहर नहीं निकलते थे, सब्जियां खरीदते नहीं थे, तो ये बेचारे रोड पे आ गए थे। तो इनकी फाइनेंशियली मदद करने के लिए सरकार ने डिफिकल्ट टाइम पे स्कीम को चलाया था। कोलैटरल फ्री इसमें लोन दिए थे, मतलब बिना किसी गारंटी वगैरह के आपको वर्किंग कैपिटल मिल जाएगा और आप जाके अपना काम चला सकते हो। मोबाइल ऐप को प्रमोट किया इसके अंदर, इस स्कीम के अंदर मोबाइल ऐप सीमलेस इंप्लीमेंटेशन, ठीक है, ये सारी डिसबर्समेंट ऑफ लोन एकदम ऐसे मोबाइल ऐप के माध्यम से लोन वगैरह, है ना।
क्रेडिट फैसिलिटी एनहेंसमेंट, अगर आप टाइम से भर रहे हो लोन तो अगली बार आपको बीस हज़ार मिलेगा, उसके बाद आपको पचास हज़ार रुपये तक मिल सकता है, ठीक है। तो ये भी एक सुविधा है। अगर आपने अच्छे से भरा है लोन तो आपका क्रेडिट स्कोर बिल्ट हो रहा है, नेक्स्ट ट्रेंच में आपको ज़्यादा अमाउंट में पैसा मिल जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर एक बात की गई है national association of street vendor of India. देखो सबकी अपनी अपनी यूनियन होती है, तो जो हमारे स्ट्रीट वेंडर है उनके लिए भी एक एसोसिएशन बनी हुई है जिसका नाम है N A S V I, national association of street vendor of India, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या होता है दोस्तों? इनका उद्देश्य जो हमारे स्ट्रीट वेंडर हैं उनके लाइवलीहुड राइट को प्रोटेक्ट करना, ठीक है। इन्होंने अपना नेटवर्क बनाना स्टार्ट किया था 1998 के अंदर और 2003 में इन्होंने अपने आप को सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट उन्नीस अठारह सौ साठ के तहत में इन्होंने अपने आप को रजिस्टर करा लिया। इनका उद्देश्य क्या था कि भारत के अंदर में जो स्ट्रीट वेंडर है उनको ऑर्गेनाइज करना, उनके हक के लिए लड़ना, ठीक है, उनके हक के लिए लड़ना। कलेक्टिवली अगर हम बात करें दोस्तों तो ये मैक्रो लेवल चेंजेस के लिए लड़ते हैं, छोटे छोटे सुधार के लिए लड़ाई लड़ते हैं। ऐसा नहीं कि सरकार के खिलाफ लड़ रहे हैं, लेकिन हाँ भाई स्ट्रीट वेंडर्स के हक के लिए जो है लड़ाई लड़ते हैं, उनको सपोर्ट करते हैं, ठीक है, उनकी आवाज़ को आगे बढ़ाते हैं दोस्तों। समझ में आ रही बात? क्योंकि दोस्तों अगर हम देखें तो स्ट्रीट वेंडर कई सारे ऐसे कानून हैं जे जिसकी वजह से स्ट्रीट वेंडर जो है इनकी रोजी रोटी पर दिक्कतें आती हैं, कई सारी पॉलिसीज़ लॉ ऐसे पुराने बने हुए हैं, उन सबको चेंज करने के लिए, उस एटीट्यूड को चेंज करने के लिए संस्था काम करती है। यूनियन मिनिस्ट्री ने अभी इस संस्था को अप्रिशिएट भी किया था क्योंकि इसने एक लाख पचास हज़ार स्ट्रीट वेंडर को अभी इन्होंने फूड एंड सेफ्टी हाइजीन की ट्रेनिंग दी है कि जो लगाते हैं ना ठेले पे खाना बेचते हैं तो उनको किस प्रकार से आपको फूड सेफ्टी को प्रमोट करना है, हाइजीन को प्रमोट करना है, तो उसके लिए अभी यूनियन गवर्नमेंट ने, यूनियन मिनिस्ट्री ने इसको प्रमोट वो किया है, ठीक है, अप्रिशिएट किया कि भाई बहुत बढ़िया काम किया है। अयोध्या यार एकदम चमक रहा है, ठीक है। अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गए थे, उन्होंने एक एयरपोर्ट का, एक रेलवे स्टेशन का उद्घाटन कर दिया, दो ट्रेन चला दी, नई ट्रेन वंदे भारत अमृतकाल ट्रेन चला दी। मतलब अयोध्या में खूब पैसा जा रहा है, मतलब दबा के कई सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो चल रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं वो गए थे, अभी यात्रा पे गए थे राम टेम्पल के अंदर में जो है बेसिकली कॉन्सिक्रेशन सेरेमनी जो है उन्होंने की थी और 46 प्रोजेक्ट को उन्होंने क्या किया था दोस्तों, अप्रूव किया था। कहाँ पर? अयोध्या के अंदर में। सुन लेते हैं, समझ लेते हैं। PM visits to Ayodhya comes ahead of the much awaited consecration ceremony of Ram temple of January 22। Prime minister Narendra Modi ने नए एयरपोर्ट का उद्घाटन कर दिया अयोध्या के अंदर। साथ ही साथ में उन्होंने रेलवे रीडेवलपमेंट रेलवे स्टेशन जो है, रेलवे स्टेशन को रीडेवलप करा दिया है। अब जो अयोध्या वाला रेलवे स्टेशन है उसको नाम से जाना जाएगा अयोध्या धाम। उसका नाम क्या होगा? अयोध्या धाम।
3 स्टोरी स्ट्रक्चर जो है उसको रीडेवलप किया गया, 240 करोड़ रुपए इसके लिए दिए गए हैं। ये पूरी तरीके से ग्रीन बिल्डिंग होगी, इसमें lift, escalator, waiting hall, clock room, food plaza सब कुछ यहाँ पे बनाया गया है। वंदे भारत और अमृत भारत ट्रेन जो है वो लॉन्च की गई है प्रधानमंत्री के द्वारा। 6 वंदे भारत ट्रेन और 2 अमृत भारत ट्रेन। ये वंदे भारत ट्रेन ट्रेन 18 ट्रेन है, ट्रेन 18 इनका पहले नाम रखा गया था, बट इनका एक मॉडर्न वर्जन है जिसका नाम अमृत भारत। ये वंदे भारत से भी तेज चलेंगी, सुपर फास्ट पैसेंजर ट्रेन होंगी दोस्तों। इसमें पुश पुल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा, मतलब ज़्यादा जो पैसेंजर है ज़्यादा कंफर्ट और ज़्यादा स्पीड के साथ में अब वो ट्रैवल कर पाएंगे। They also have improved amenities, जैसे बेटर सीट, अच्छी सीट है इसमें, लगेज अच्छा मिलेगा आपको, LED light, CCTV camera, public information system सब मिलेगा। वंदे भारत ट्रेन की जहां बात करते हैं तो इनको ट्रेन 18 कहा जाता था। ये भी इलेक्ट्रिकल मल्टीपल यूनिट ट्रेन थी दोस्तों। इनको government owned integral coach integral coach factory जो हमारी आईसीएफ चेन्नई है वहां पर इनको बनाया जाता है वंदे भारत ट्रेन को। वंदे भारत ट्रेन जो है ये 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती हैं। नरेंद्र मोदी ने पहली वंदे भारत ट्रेन जो है नई दिल्ली, कानपुर, अहमदाबाद, सॉरी इलाहाबाद और वाराणसी रूट के ऊपर फरवरी 2019 के अंदर में उन्होंने इनॉग्रेट की थी। तब ये ट्रेन जो है वंदे भारत ट्रेन, पहली वंदे भारत ट्रेन चली थी यहाँ पे। अमृत भारत ट्रेन जो मैंने बताया दोस्तों, दो अमृत भारत ट्रेन जो है यहाँ पे स्टार्ट की गई अयोध्या से। यहाँ पर जर्क फ्री टेक्नोलॉजी, झटके नहीं लगेंगे आपको, ठीक है, बढ़िया एकदम, ठीक है, सेमी कपलर टेक्नोलॉजी का इसमें इस्तेमाल किया गया दोस्तों इन अमृत भारत ट्रेन के अंदर। जर्नी आपकी बहुत स्मूथ हो जाएगी, डेस्टिनेशन पे आप और तेजी के साथ पहुंचोगे। ये 130 किलोमीटर की स्पीड से चलेंगी ये ट्रेन। ये जो टेक्नोलॉजी है इसमें क्या होगा दोस्तों, it will help join two coaches in such a way that it negates the jerk effect when the train starts and stop. ठीक है, दो डिब्बों के इस तरीके से जोड़ा जाएगा कि जब ट्रेन शुरू होती है और चलती है झटका लगता है, वो झटका बिल्कुल नहीं लगेगा। साथ साथ अयोध्या में न्यू एयरपोर्ट बनाया गया है, द अयोध्या एयरपोर्ट, जिसको महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहा जाएगा। Ayodhya Dham has been developed at a cost of over 1450 crore रुपए से इसको डेवलप किया गया दोस्तों। ये जो एयरपोर्ट टर्मिनल है it has an area of 6500 square square metre and it will be equipped to serve as a 10 lakh passenger annually. 10 lakh passenger यहाँ पे ये इसको हैंडल कर सकता है। यहाँ पर कई सारी रामायण और भगवान राम के जीवन के अलग अलग दृश्य जो हैं इस एयरपोर्ट के ऊपर में लगाए गए हैं दोस्तों। एयरलाइन यहाँ से फ्लाइट जो है टेक ऑफ टेक ऑफ करेगी, जाएगी कहाँ पर, दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, हैदराबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, अहमदाबाद, यहाँ पर जाएंगी। ठीक है, तो ये है। कुछ और भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स रहे हैं। कुल मिला के ग्यारह सौ हज़ार ग्यारह हज़ार करोड़ के प्रोजेक्ट्स जो है वो अयोध्या के अंदर में पास हुए हैं उसके सराउंडिंग एरिया के लिए। प्राइम मिनिस्टर ने जो है चार बड़े चौड़े रोड का भी उद्घाटन यहाँ पे किया था ताकि ये बढ़िया सुंदर सुंदर रोड जो है यहाँ पे बन सकें। The other projects include a medical college, एक medical college, Ayodhya bypass, solid waste treatment plant, पांच पार्किंग एंड कमर्शियल फैसिलिटीज यहाँ पे बनाई गई हैं दोस्तों। ठीक है, अगला टॉपिक हम बात करते हैं लीची कल्टीवेशन। पहले एक समय ऐसा था लीची केवल बिहार के अंदर में पाई जाती थी, बिहार के अंदर में लीची का प्लांटेशन होता था, बट अब ऐसा नहीं है दोस्तों। भारत के अंदर में 17 से 18 राज्य ऐसे हैं जो लीची उगाते हैं अभी भी। हालांकि भारत की 40% लीची जो है वो बिहार से बिहार में पैदा होती है, बट फिर भी आज लीची जो हम पहले कहते थे ना भाई लीची केवल और केवल नहीं, आज 19 स्टेट्स के अंदर में लीची जो है वो भारत के अंदर में। तो अब लीची ऐसा नहीं कि मुजफ्फरपुर जो है बिहार में जो मुजफ्फरपुर है कि सिर्फ वहीं से रिस्ट्रिक्टेड है, नहीं भाई, आज 19 स्टेट इसको उगाते हैं। 19 स्टेट कमर्शियल स्केल के ऊपर में लीची का प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है। मुख्यतः लीची को जो हिमालय फुटहिल्स है वहां पर उगाया जाता है, जैसे उत्तराखंड, बिहार, वेस्ट बंगाल, झारखंड वाला जो एरिया है वहां पर। बिहार बिहार के अंदर मैं बात करूं तो बत्तीस हजार हेक्टेयर के अंदर में लीची उगाई जाती है दोस्तों, और आज के टाइम पे ये लगभग लगभग चालीस परसेंट है, तो बिहार टॉप पे है आज भी। बिहार के बाद दूसरे नंबर पर आता है वेस्ट बंगाल जो बारह परसेंट लीची का प्रोडक्शन करता है, तीसरे नंबर पर झारखंड दस परसेंट लीची का प्रोडक्शन करता है। लीची कल्टीवेशन जो है दोस्तों, इसका कमर्शियल प्रोडक्शन आज के टाइम पे आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, मणिपुर, असम, ये सारे राज्यों के अंदर में हो रहा है। आज अगर आप देखोगे तो more than 0.1 million hectare जो है लैंड वो लीची कल्टीवेशन के अंडर में है। ये लेटेस्ट ऑफिशियल डेटा है भारत के अंदर। अलग अलग वैरायटी जो है लीची की एनआरसीएल के द्वारा उसको प्रिपेयर किया जा रहा है, अलग अलग बीज सैपलिंग्स तैयार किए जा रहे हैं लीची के दोस्तों, है ना। और ये जो बीज हैं ये हम ये जो सैपलिंग्स है किसानों को दिए जा रहे हैं ताकि जो ग्रोइंग डिमांड है लीची की वो उसको केटर किया जा सके। सेंटर जो है ये सैपलिंग्स जो है जिन जिन वेराइटीज़ के दे रहे हैं उनमें शाही लीची, उसके अलावा और भी पॉपुलर वैरायटी जैसे चाइना लीची, गंडकी लालिमा, गंडकी संपदा और गंडकी योगिता, ये सारी लीची की वैरायटी जो है वो फार्मर्स को दी जा रही है दोस्तों। लीची के लिए कैसी क्लाइमेटिक कंडीशन होनी चाहिए? देखो लीची एक सब ट्रॉपिकल फ्रूट है। सब ट्रॉपिकल का मतलब क्या है दोस्तों, ये हमारा जीरो डिग्री, ये है हमारा साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, ये है साढ़े तेईस डिग्री साउथ, इसके बीच में लीची पाया जाता है, इसीलिए हम इसको कहते हैं दोस्तों क्या, सब ट्रॉपिकल फ्रूट है दोस्तों। ये बेस्ट डेवलप होता है मॉइस्ट सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट्स के अंदर। मॉइस्ट का मतलब होता है आर्द्र, सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट के अंदर। टिपिकली अगर हम बात करें तो जो कम ऊंचाई वाले क्षेत्र एरिया जो होते हैं वहां पर ये ग्रो हो सकता है, 800 metre above the sea level वहां पे ग्रो होता है। ऑप्टिमल ग्रोथ के लिए लीची जो है it require deep drain loamy soil, deep drain loamy soil इसको चाहिए होती है। ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा होना चाहिए, पीएच जो है वो पांच से सात की रेंज में होनी चाहिए। इसको एक्सट्रीम टेम्परेचर बिल्कुल भी नहीं चाहिए भैया, कि तापमान अगर 40 से ज़्यादा होगा तो भी इसको दिक्कत होगी और तापमान अचानक से कम हो जाएगा तो भी लीची के पेड़ के लिए दिक्कत है। तो जहां एक्सट्रीम टेम्परेचर होता है एकदम 40 से ऊपर चला जाता हो जहां और जीरो डिग्री के आसपास आ जाता हो, वहां पर लीची जो अच्छे से ग्रो नहीं कर सकता। लेकिन हाँ, टेम्परेचर का होना भी ज़रूरी है। कई बार होता है बहुत ज़्यादा रेनफॉल होने लग जाती है, एक्सेसिव रेनफॉल, और वो भी उस टाइम पे जब ये पॉलिनेट करता है तो वहाँ पर भी फिर ये फसल जो है वो, लीची जो है वो अच्छे से ग्रो नहीं कर पाता, ठीक है। जो पेड़ जब बड़ा हो जाता है, यंग हो जाता है, तो उसको फ्रॉस्ट से बचाना पड़ता है, गर्म हवाओं से बचाना पड़ता है दोस्तों इनिशियल ईयर में, है ना। आज अगर हम देखें तो कई सारी टेम्परेचर वेरिएशन, टेम्परेचर वेरिएंट जो वैरायटीज़ हैं, है ना, वो भी आज बनाई जा रही है। बट अगर आप ये रखोगे तो ही ठीक है जो है प्रॉपर फ्रूटिंग होगी लीची से आपको। However temperature variations is necessary for the proper fruiting, ठीक है। चैलेंज क्या है दोस्तों? बड़ी चैलेंज वही है, सर्दियों में अब देखो उत्तर भारत में, अब तुम हरियाणा में लगा दो तो अभी टेम्परेचर छः सात सात डिग्री छः डिग्री तक पहुंच जा रहा है, ठीक है। गर्मियों के अंदर सामान्य तापमान पैंतालीस से लेकर छियालीस सैंतालीस तक जाता है। लेकिन आज अगर हम देखें तो राजस्थान तक में लीची उगाई जा रही है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों वारली पेंटिंग। तो ये वारली पेंटिंग जो है ना दोस्तों, ये अभी दिखाई गई है, ठीक है। वारली पेंटिंग के ऊपर क्या है तो ये लोग इस प्रकार से देखो, आप देखोगे ना तो लाइट ब्राउन बैकग्राउंड के ऊपर में सफ़ेद इस प्रकार की पेंटिंग करते हैं, और इसमें आप देखोगे ना तो जीवन के अलग अलग रूप और भाग दिखाए जाते हैं, ठीक है। तो ये वारली पेंटिंग के बारे में है। ट्रायंगल, सर्कल, लाइंस वगैरह करके ना इस्तेमाल करके इन पेंटिंग्स को बनाया जाता है दोस्तों। वारली आर्ट ओरिजिनेट जो हुई है वो ट्राइबल कम्युनिटी से हुई है, कहाँ पर? नॉर्थ सह्याद्री रेंज महाराष्ट्र के अंदर में। और इनकी अगर आप रूट देखोगे तो दसवीं सेंचुरी से इनकी रूट है दोस्तों। हाउएवर इनका जो डिस्टिंक्ट स्टाइल है, it gain recognition and appreciation only in the early 1970। लेकिन 1970 के दशक के अंदर में इनको पहचान और सराहना मिली थी दोस्तों। वर्ली जनजाति की सुवासिनी महिलाएं पारंपरिक रूप से दोस्तों लग्न चौक को सजाकर इस कला का अभ्यास करती है, जिसे विवाह चौक के रूप में भी जाना जाता है। थीम्स क्या क्या हैं दोस्तों मैं बता दूं तो वर्ली आर्ट जो है it serve as a portrayal of everyday rural life, जो हमारा रोजमर्रा का ग्रामीण जीवन है उसका ये चित्रण करते हैं। जो आदिवासी समुदाय और प्रकृति और उनके देवताओं, मिथकों और परंपराओं, रीति रिवाजों और उत्सवों के बीच संबंधों को सहमति करती, सहमति करता है। एलिमेंट्री जियोमेट्रिक शेप्स का इस्तेमाल हम करते हैं, जैसे सर्कल, ट्रायंगल, स्क्वायर, इनको बनाने के लिए इन शेप्स का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, ठीक है। समझ में आ रही बात? Paintings primarily revolves around the central motif of the square referred as chowk और चौकट, ठीक है, चौकट, तो उसके अराउंड में। तो ये एक बार थोड़ा सा ना आप लोग पढ़ लेना यार, ठीक है। इस स्क्वायर के दो फॉर्म होते हैं, एक बोला जाता है देव चौक और दूसरा बोला जाता है लगन चौक। A prevalent theme within the Warli painting is the depiction of Tarpa dance. Tarpa dance यहाँ पे दिखाया जाता है, एक सिग्निफिकेंट एस्पेक्ट है काफी सारे कंपोजिशंस का। During this dance a trump like, आपका ट्रम्पेट लाइक एक तुरही जैसा वाद्य यंत्र इसके अंदर बजाया जाता है दोस्तों, ठीक है। Succession by the various village man.
Meanwhile man and women joins hands and moves in a circular formation around the Tarpa players, a scene often depicted in the Warli art. और ये वर्ली आर्ट में भी ये सीन दिखाया जाता है, वो तारपा बजाते हैं ना, उसके चारों तरफ आदमी और औरतें जो है वो हाथ पकड़ के वो क्या करते हैं, डांस करते हैं। बात करते हैं दोस्तों टेक्निक और मटेरियल की, क्या क्या इस्तेमाल इसमें किया जाता है। तो जो वारली पेंटिंग्स है दोस्तों, painting process begins with selection of design. पहले डिजाइन सेलेक्ट किया जाता है। Without tracing artist directly draws the chosen design on to the paper और cloth. Cleverly adapted a bamboo sticks as a bamboo sticks इसमें यूज की जाती है पेंट ब्रश के रूप में, ठीक है। तो ये थोड़ा सा पढ़ लेना यार, ठीक है। कलर नेचुरल यूज किया जाता है इसके अंदर में, मेहंदी, ऑरेंज ह्यूज, डाई इंडिगो, इनका इस्तेमाल किया जाता है। Brick for red tone, thick rice paste white के लिए थिक राइस पेस्ट बन, राइस पेस्ट बनाया जाता है। तो बेसिकली नेचुरल एलिमेंट से नेचुरल कलर का इसमें इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा दोस्तों आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, ठीक है, ABPM जय योजना, इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अभी ये टॉपिक आया हुआ है, देखो, women account for approximately 49% of the total Ayushman card created says health ministry data. Health ministry का डेटा कह रहा है कि भैया पीएम जय के तहत में जिनको फायदा मिला है उसमें उनचास परसेंट महिलाएं हैं, ठीक है, कितनी परसेंट, उनचास। ये पूरा डेटा बताया गया है। दिसंबर 2023 तक महिलाएं जो हैं they represent approximately 49% of total Ayushman card issued, around 48% of the total authorized hospital admission. तो पूरा डेटा बताया गया है ये आपका, ठीक है। लॉन्च जब से हुई है स्कीम, टोटल 28.45 करोड़ आयुष्मान कार्ड जो है they have been generated with रफली 9.38 crore card created in the year 2023 alone. Under this healthcare initiatives, around 55 crore individuals from 12 crore families received coverage. Several states and union territory implementing AP has expanded the beneficiary base. कई सारी स्कीम राज्य हैं जिन्होंने स्कीम को जो है अपने वहां पे बढ़ा दिया अपने खुद के खर्चे से, ठीक है। हॉस्पिटल एडमिशन की बात करें, टोटल 6.11 करोड़ admission accounting for S अठहत्तर हजार एक सौ अठासी crore were authorised. Specifically during the year 2013 1.7 crore hospital admission worth इतना। अब ये पूरा डेटा ये आपके काम का नहीं है दोस्तों, ये पूरा डेटा है, कोई काम का नहीं। बस डेटा एक बात यहाँ पे समझ में आ गई, कह रहे हैं कि महिलाओं को 49% इसके अंदर में महिलाओं को ये कार्ड दिया गया। अब ये है क्या दोस्तों, 2018 में इसको लॉन्च किया गया था। 5 लाख का sum insured per family secondary और टर्शरी हेल्थ केयर नीड्स के लिए आपको मिलता है। इसमें हेल्थ बेनिफिट्स के अंदर में आपको कई सारे ट्रीटमेंट, सर्जरीज, आपका medical care, day care procedures और साथ साथ में बाकी के जो एक्सपेंस है मेडिसिन और डायग्नोस्टिक वो आपके शामिल है। इसमें जो टारगेटिंग बेनिफिशरीज होते हैं दोस्तों उनको हम सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के माध्यम से आइडेंटिफाई करते हैं। ये स्कीम जो है दोस्तों वह एनलिस्टमेंट बेस्ड मॉडल के ऊपर काम करती है। नेशनल हेल्थ अथॉरिटीज जो है they allow state government to use this database और वो फिर इससे क्या कर सकते हैं, ठीक है, वो फैमिली जो है लेफ्ट ओवर फैमिली उनको इसके टैग कर सकते हैं। फंडिंग इसमें 60-40 का है, 60% केंद्र सरकार देगी, 40% स्टेट गवर्नमेंट देगी। यूनियन टेरिटरी और नॉर्थ ईस्ट वाले जो स्टेट्स हैं उनमें नाइन्टी टू टेन का है, ठीक है। और जो यूनियन टेरिटरी जिसमें लेजिस्लेचर नहीं है वहाँ हंड्रेड परसेंट केंद्र सरकार यहाँ पे पैसा दे रही है, ठीक है। ये अपना टेलीग्राम चैनल है दोस्तों, T dot M E slash Sumit Rathi official. मैं चाहूँगा आप इससे जुड़ें सारे के सारे लोग। ट्वेंटी परसेंट अभी Membership पे डिस्काउंट आपको मिल रहा है दोस्तों, ये लिमिटेड टाइम ऑफर है, न्यू ईयर के ऊपर ये ऑफर चलाया गया है। सारे कोर्सेज आपको मिल रहे हैं, अनलिमिटेड वॉच टाइम, रिकॉर्डिंग मिल रही है, personal mentorship, answer writing, prelims, mains, interview guidance आपको मिल रही है। और सिर्फ एक साल के लिए आपसे ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ अभी लिए जा रहे हैं, प्लस इंटरनेट हैंडलिंग चार्ज। दो साल के लिए अट्ठाईस हज़ार है, तीन साल के लिए दोस्तों बत्तीस हज़ार और छः महीने के लिए चार्जेस सिर्फ सोलह हज़ार रुपये हैं। तो आप कॉल करके यार, ठीक है, बुक कर सकते हैं, फटाफट ज्वाइन कर सकते हैं इसको बिना किसी देरी के दोस्तों, ठीक है। इससे पहले ऑफर बंद हो, आपका जो प्राइस है वो इंक्रीज हो, हाइक हो, आप जाइए। ज्योग्राफी ऑप्शनल पे आप देखोगे तो अप टू सेवेंटी परसेंट ऑफ आपको यहाँ पर मिल रहा है। दस हज़ार रुपये के अंदर ज्योग्राफी ऑप्शनल आपको यहाँ पर मिल रहा है। जाइए, जुड़िए दोस्तों फटाफट, देखो नंबर आ रहा है आपके नीचे, ठीक है, उस पर कॉल कीजिए फटाफट से और लॉगिन कर लीजिए हमारी website W W W dot EduRathi dot com पे। साथ ही साथ दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ सेशन आपको पसंद आया। देखो आपने लाइक नहीं किया है, सभी बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा एक बार प्लीज सेशन को लाइक कर दीजिए दोस्तों, सारे के सारे लोग प्लीज सेशन को लाइक करें, शेयर करें बाकी लोगों के साथ में, ताकि सारे लोग जो हैं वो हमारे साथ आ सके, सेशन में जुड़ सकें और सेशन में भाग ले सकें। फटाफट कीजिए दोस्तों, जल्दी से एक बार जल्दी से सेशन कर दीजिए, ठीक है। चलिए, on this note we are ending this session. Thank you very much, take care, bye bye दोस्तों, जय हिंद, लव यू. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अभी यार ऐप पे क्लास है, रितु अभी करेंगे, ऐप पे आ रहे हैं, ठीक है, दो मिनट देना मुझे, जस्ट स्टार्ट करने वाला हूं अभी मैं क्लास। ऐप पे अभी क्लास करते हैं, जो बच्चे ऐप वाले हैं वो पहुंचिए फटाफट ऐप पे, ठीक है, आपकी नेक्स्ट क्लास हम करते हैं वहां पे।